हेलो बच्चों, I am Rashmi your maths teacher. तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास 11 का नया chapter complex numbers and quadratic equation. तो ये हमारा चैप्टर नंबर 5 है। तो जब आप इस चैप्टर को देख रहे हो तो आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, Complex numbers. तो ये भी आपके दिमाग में आ रहा है एक तरह के नंबर्स हैं, जैसे हमने रियल नंबर पढ़े हैं, हमने यहाँ पे नेचुरल नंबर, होल नंबर पढ़े हैं, तो ये भी एक तरह से आपके इसी तरह से नंबर्स ही हैं। तो आपके माइंड में आएगा कि मैम हम इलेवेंथ क्लास में आ गए हैं, क्या अभी तक हमने जितने भी नंबर्स हैं उनको नहीं पढ़ा है? क्या अभी भी कुछ नंबर्स ऐसे हैं जो हमने नहीं पढ़े हैं, या इन नए नंबर्स की जरूरत क्यों पड़ी है? तो ये हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि हमने क्यों नए नंबर्स को और इंक्लूड किया, अभी तक तो हम सारे नंबर्स को पढ़ चुके हैं। तो अभी इसके लिए Complex नंबर को समझने के लिए पहले आपको देखना पड़ेगा कि आपको पहले से कितने नंबर पता है, पहले से जितने नंबर पता है उनमें क्या कमी थी कि हमें ये नंबर्स को इंक्लूड करना पड़ा। तो हम पहले देखते हैं हमें पुराने नंबर्स हमें कितने पता है। तो इस वीडियो के देखने के बाद में आपको जितने भी नंबर्स है ना उन सारे नंबर्स के बारे में पता चल जाएगा। अभी तक आपका नॉलेज जो था थोड़ा कम था, टेंथ तक हमने जो नंबर पढ़े थे उसमें अभी और नंबर इंक्लूड करते ही, Complex नंबर इंक्लूड करते ही आपका नॉलेज नंबर के लिए पूरा हो जाएगा। तो देखो कौन कौन से नंबर्स हमें पता थे। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे नेचुरल नंबर, सबसे पहले हमें किसी चीजों को गिनने की जरूरत पड़ी तो नेचुरल नंबर आए। फिर जब उसमें हमने जीरो को इंक्लूड कर दिया तो यही नेचुरल नंबर अब होल नंबर कहलाए। नेचुरल नंबर को एन से, होल नंबर को डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। फिर हमें लगा कि नहीं, हम कोई चीज हमारे पास आती है तो हम हमारे हाथ से वो जाती भी है। अगर हमारे पास दो पेन आए और एक पेन गया है तो हम सब्ट्रैक्ट भी करते हैं और तो उससे हमारे पास नेगेटिव नंबर्स भी आने शुरू हो गए। तो नेगेटिव नंबर आए उसको भी हमने इस लिस्ट में इंक्लूड कर दिया, तो अब इन होल नंबर हमारे इंटीजर बन गए। फिर इंटीजर्स के बाद में हमने यहाँ पे देखा कि नहीं, हमारे पास फ्रैक्शंस भी होते हैं। हम रोटी खाते हैं तो उसको आधी करके खाते हैं, तो वो आधी को कैसे डिनोट करेंगे? तो जब हमारे पास फ्रैक्शन वाले नंबर आए तो उसको हमने रैशनल नंबर बोला, तो यानी कि जो एम अपॉन एन की फॉर्म में थे। लेकिन जब हम किसी नंबर को डिवाइड करते तो हमारे पास दो नंबर, दो तरह के डिवाइड हो जाएंगे, तीन तरह के होते हैं। एक तो आपके टर्मिनेट हो जाते हैं, दूसरे टर्मिनेट नहीं होते लेकिन रिपीट होते रहते हैं, तो वो दोनों इस कैटेगरी में आते हैं। इरेशनल नंबर में वो होते हैं जो नॉन, जिनका डिवाइड अगर आप देखो तो जिनका डेसिमल नॉन टर्मिनेटिंग होता है और नॉन रिपीटिंग होता है। तो इन तरह के नंबर्स को, ये इरेशनल बिल्कुल अलग है लिस्ट में से, ये रैशनल में ये सारे इंक्लूड होते हैं। तो इन सारे नंबर्स को मिला के जो हमारा नंबर बना रियल नंबर, जो इन सब का फादर है, इन सारे नंबर्स में सबसे बड़ा है फादर, क्योंकि ये सब मिला के इसमें आ रहे हैं। तो रियल नंबर हमारा हो गया rational number plus irrational number. तो यहाँ पे कैसे बना, जो नेचुरल नंबर है वो होल नंबर का सबसेट है, जो छोटा होता है वही बड़े के अंदर जाएगा ना। तो नेचुरल नंबर होल नंबर का सबसेट है, होल नंबर इंटीजर का सबसेट है। फिर इंटीजर आपका रैशनल का, तो देखो इस सर्कल से आप अच्छे समझ सकते हो। सबसे अंदर आपके काउंटिंग नंबर है वन टू थ्री, फिर उसमें जीरो को इंक्लूड किया तो ये आपका यहाँ पे इसमें, क्योंकि एक नंबर इंक्लूड हुआ तो सर्कल थोड़ा बड़ा हुआ। फिर इसमें नेगेटिव नंबर इंक्लूड किए तो इन सर्कल और बड़ा हो गया। फिर इसमें हमने फ्रैक्शन वाले नंबर किए तो सर्कल और बड़ा हो गया। फिर उसके बाद में हमारे को रियल नंबर बनाना था तो रियल नंबर क्या हो गया, ये सारे नंबर तो ले ही रहा है, ये रियल नंबर का ये बड़ा सा सर्कल आ रहा है ना, तो बड़ा सा सर्कल का मतलब इसके अंदर जो भी सर्कल आ रहे हैं वो इसके भी हैं, इसके अंदर आपके ये सर्कल भी, ये नंबर्स भी हैं। तो जब पाई, रूट फाइव, रूट थ्री इस तरह के हमने इरेशनल नंबर को इंक्लूड किया तो ये हमारे हो गए नंबर कंप्लीट। तो ये नंबर हमने अभी तक पढ़े हुए थे, ठीक है। तो देखो ये सारे नंबर होने के बाद भी हमें Complex नंबर की जरूरत क्यों पड़ी, तो चलो फिर से क्लास टेंथ में चलते हैं। आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन वहां पे चैप्टर पढ़ा था, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए, तो वहां पर हमने क्वाड्रेटिक फॉर्मूला पढ़ा था इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए। देखो ये हमारी इस तरह से इक्वेशन थी कि a x square plus b x plus c equal to zero. एक हम इसको मिडिल टर्म स्प्लिट करके सॉल्व करते थे, एक हम इसको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला जो था हमारे पास में उससे सॉल्व करते थे कि माइनस का b plus minus in root of b square minus four a c upon two a, इससे हम सॉल्व करते थे। तो हम यहाँ पे, हमने यहाँ पे इसकी तीन कंडीशन देखी थी, इसको हम यहाँ पे क्या कहते थे, डी कहते थे। तो हमने इस डी की तीन कंडीशन देखी थी, उससे हम नेचर ऑफ रूट बताते थे। तो ये देखो ये हमारी इस डी की, ये जो हमारा यहाँ पे डी है इसकी तीन कंडीशन थी। अगर ये बी, डी यहाँ पे क्या होता है, b square minus four a c होता है, अगर b square minus four a c आपका जीरो के इक्वल आ गया तो रूट जीरो आपका जीरो हो गया, तो हमें यहाँ पे दोनों root minus b by two ही मिलते थे, यानी रियल रूट मिलते थे और इक्वल रूट मिलते थे। लेकिन अगर डी आपका ग्रेटर देन जीरो है, अगर मेरा डी लेट मानो कि यहाँ पे फोर आ रहा है तो रूट फोर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो एक बार प्लस से सॉल्व करेंगे, एक बार माइनस से सॉल्व करते थे तो रियल रूट मिलेंगे लेकिन डिफरेंट रूट मिलेंगे। तो हम इस कंडीशन को भी वहां पे सॉल्व करके रूट फाइंड करते थे और इस कंडीशन को भी सॉल्व करके रूट फाइंड करते थे। अगर डी जीरो आया तब भी हम रूट्स बना के दिखा देते थे, डी ग्रेटर देन जीरो आया तब भी रूट्स बना के दिखा देते थे। लेकिन थर्ड कंडीशन को हमने वहां पे नहीं सॉल्व किया था। आपको सिर्फ ये कहते थे क्वेश्चन में कि अगर रियल रूट आता है तो आप सॉल्व करो, d is less than zero जब भी हो गया तो d is less than zero पे आपको क्या कहा था कि वहां पे इमेजिनरी रूट्स मिलेंगे। तो जो हमारी ये Complex नंबर की शुरुआत हुई है वो इसी कंडीशन से हुई है, इसी क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। तभी तो आप चैप्टर देखो Complex नंबर एंड क्वाड्रेटिक, आपका चैप्टर का नाम क्या है, Complex number and quadratic equation. तो इसी तरह की क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जब हम सॉल्व कर रहे थे और सॉल्व करते करते देखा कि यहाँ पे हमारा b square minus four a c less than zero हो रहा है, तो यहाँ पे मैथमेटिशियन के सामने एक प्रॉब्लम आई कि क्या इस तरह की इक्वेशन कभी सॉल्व नहीं होगी, रूट में जब भी नेगेटिव नंबर आएगा क्या हम उसको कभी नहीं सॉल्व कर पाएंगे। तो यहीं से Complex नंबर का जन्म हुआ है। जब क्योंकि आपको पता है ना कि रूट के अंदर नेगेटिव नंबर आ गया, अब इसको कैसे लिखे, हम यहीं छोड़ देते थे, लेकिन हमें पता है जो हमारा है।
आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। जब हमारे सामने प्रॉब्लम आई तो उसके सोल्यूशन भी आए। तो फिर कुछ मैथमेटिशियन आए, जैसे आइलर हमारे मैथमेटिशियन थे, उन्होंने हमें इसको सॉल्व करने का तरीका समझाया। अब देखो किस तरह के नंबर आए। जैसे मैंने b square minus four a c solve किया, ये मेरा माइनस वन आ गया, ये डी इक्वल टू मेरा माइनस वन आ गया। तो यहाँ पे जब पुट करेंगे तो under root of minus one आ रहा है, तो ये हम नहीं सॉल्व कर सकते, हमें पता है रूट के अंदर कभी भी नेगेटिव नंबर नहीं हो सकता। या फिर under root of minus five आए, यहाँ पे कोई भी रियल नंबर लेकिन अंदर नेगेटिव साइन के साथ आ रहा है। तो ये सारे नंबर को हम यहाँ पे क्या कहने लगे, भाई ये तो हमारे इमेजिनरी नंबर है। ये क्या नंबर है हमारे, इमेजिनरी नंबर है। तो इन्हीं इमेजिनरी नंबर को रियल नंबर के साथ जब मिलाया गया तो इसी तरह के नंबर को हम यहाँ पे कहते थे Complex नंबर, जिसमें रियल नंबर भी हो और इमेजिनरी नंबर भी हो। तो जैसे जैसे हमारे सामने जरूरत पड़ती गई हम वैसे वैसे आपके यहाँ पे नंबर्स बनाते गए। तो देखो Complex नंबर कैसे बना, मैं आपके सामने एक इक्वेशन रखती हूँ, इक्वेशन को देख करके आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि क्या इस, क्यों इस Complex नंबर को बनाने की जरूरत पड़ी। तो देखो मैं आपको एक बात और कह रही हूँ, ये जो Introduction है इस चैप्टर का या इस एक्सरसाइज का, ये बहुत बड़ा Introduction है, बहुत सी चीजें हैं इसमें सीखने के लिए, और ये चैप्टर की एक्सरसाइज बहुत छोटी है, लेकिन मिसलेनियस एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए आपको Introduction बहुत अच्छे से देखना है और आगे कंपटीशन एग्जाम के लिए भी आपको Introduction बहुत अच्छे से देखना है, क्योंकि आगे जो क्वेश्चन आएंगे, अभी आपके केस बेस्ड क्वेश्चन या वन मार्क के क्वेश्चन और इंक्लूड हो गए, तो इन सब के लिए आपको बेसिक को अच्छे से पढ़ना है। तो बेसिक पे आपका फोकस बहुत अच्छे से होना चाहिए। एक्सरसाइज को सॉल्व करने के अलावा भी अदर क्वेश्चन को सॉल्व करने तो Introduction बहुत अच्छे से आपको समझ में आना चाहिए। तो देखो ये हमारी इक्वेशन है x square plus one equal to zero. तो इसका मतलब यहाँ पे क्या है कि आपको इसको सॉल्व करना है, सॉल्व करना मीन्स लेफ्ट इक्वल टू राइट आना है। तो x की जगह ऐसी क्या वैल्यू रखें कि लेफ्ट इक्वल टू राइट आ जाए, क्योंकि आपको पता है x की जगह पे मैं कोई भी वैल्यू रखूंगी ये उसको पॉजिटिव बना देगा। ठीक है, x की जगह मैंने यहाँ पे प्लस वन रखा तो भी one plus one equal to zero नहीं आ रहा। मैंने माइनस वन रखा तो माइनस वन का स्क्वायर ये प्लस वन कर देगा, again one plus one equal to zero नहीं आ रहा है। तो ऐसा कौन सा नंबर है जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा कि यहाँ पे आंसर मेरा लेफ्ट इक्वल टू राइट आ जाए। तो ये इक्वेशन बहुत सारे मैथमेटिशियन के सामने आई थी, क्योंकि इस इक्वेशन को प्रूव करने का मतलब यहाँ पे क्या है कि एक्स स्क्वायर अगर जब भी माइनस वन के इक्वल होगा तभी ये इक्वल में आपकी जीरो होगी। माइनस वन रखोगे तभी तो minus one plus one equal to zero होगा। तो लेकिन हमें पता है कि किसी भी वेरिएबल की बात करो या किसी भी नंबर का स्क्वायर जो होता है वो कभी भी नेगेटिव नहीं होता है। तो ऐसे ही हमारे साथ क्लास टेंथ में भी हुआ, b square minus four a c को जब हमने सॉल्व किया तो हमारा लेस देन जीरो आ गया, तो हम वहां पे फंस गए और हमने कह दिया कि भाई यहाँ तो रूट हमारे बनेंगे नहीं, रियल नहीं आएंगे, यहाँ पे तो हमारे इमेजिनरी रूट आएंगे, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर रूट में कौन सा नंबर आ रहा था, नेगेटिव नंबर आता था, B square minus four AC में अभी हमने देखा था ना, और हमने उसको आगे सॉल्व नहीं किया और वहीं छोड़ दिया। तो जहाँ हमने क्लास टेंथ में वही छोड़ा था उस टॉपिक को कि यहाँ पे डी नेगेटिव हो रहा है, हम इसको आगे नहीं सॉल्व कर पा रहे, तो वहीं से स्टार्ट होता है आपका Complex नंबर। तो जो आइलर हमारे मैथमेटिशियन थे उन्होंने कहा कि रूट में रूट ओवर नेगेटिव वन को हम यहाँ पे किसी और वेरिएबल से डिनोट कर देते हैं, तो वो उन्होंने कहा उसको डिनो नेम दिया आयोटा। इसको हम यहाँ पे क्या कहते हैं, आयोटा, और उसको हम किससे डिनोट करते हैं, स्मॉल आई से। स्मॉल आई से इसको डिनोट करते हैं। तो उन्होंने इस टर्म को दिया नाम कि रूट में कभी भी जब भी आपका माइनस वन आता है तो उसको हम आयोटा से डिनोट कर देंगे और हम उसको सॉल्व कर देंगे। तो इसका मतलब जब हम, आपको पता है कि ये एक्स स्क्वायर की जगह पे माइनस वन आना चाहिए, तो हम एक्स की जगह पे क्या पुट करेंगे, स्क्वायर इधर आया तो under root of minus one हो गया, यानी कि under root of minus one को हमने कहा है आयोटा, यानी कि आप एक्स की जगह पे क्या पुट करोगे, आप आयोटा पुट करोगे। एक्स की जगह आप जैसे ही आयोटा पुट करोगे और ये इक्वेशन आपकी यहाँ पे क्या हो जाएगी, सेटिस्फाइड हो जाएगी। तो कैसे सेटिस्फाइड हो जाएगी, एक्स इक्वल टू अगर आयोटा है तो एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, इधर आयोटा का स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो गया एक्स स्क्वायर, आयोटा की वैल्यू रखो under root of minus one का स्क्वायर, स्क्वायर से आपका रूट कैंसिल हो गया तो x square equal to minus one यहाँ पे हमारा आ गया, यानी कि एक्स स्क्वायर माइनस वन हो गया। तो ये, ये कौन से मैथमेटिशियन ने हमें बताया था, ये आइलर मैथमेटिशियन ने हमें बताया था। तो इस तरह से हमें रूट में नेगेटिव नंबर को दिखाने के लिए या डिनोट करने का हमें सिंबल मिल गया, वो था हमारा यहाँ पर आयोटा। अब जो हमारी पूरी Complex नंबर की थ्योरी चलेगी ये इस आयोटा पर बेस्ड ही चलेगी। तो समझ में आ गया आपको। तो अगर आपको, अगर आपने सॉल्व किया और आपका यहाँ पे रूट में क्या आ गया है, माइनस फाइव आ गया, तो हम इसको कैसे लिखेंगे, only under root of minus one को ही आयोटा कहते हैं, तो हम इसको लिख देंगे माइनस वन इंटू फाइव कर देंगे। तो रूट ऑफ माइनस वन अलग कर दिया, रूट ऑफ फाइव अलग कर दिया, तो ये क्या हो जाएगा आपका, रूट माइनस वन को हम आयोटा लिखते हैं और ये रूट फाइव का root five as it is रह गया। तो एक नया नंबर यहाँ पे और इंक्लूड हो गया आयोटा, और इसी आयोटा से बनने वाले, इस आयोटा को इंक्लूड करके जितने भी नंबर्स बनेंगे उनको हम Complex नंबर कहेंगे, और हमारे ये रियल नंबर की थ्योरी में एक नया नंबर Complex नंबर और इंक्लूड हो गया। क्यों इंक्लूड हुआ? इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जहाँ पर रूट में नेगेटिव नंबर आ रहा है, तो रूट में जहाँ भी नेगेटिव नंबर आ रहा है उसको हम आयोटा लिख लें और उसको सॉल्व करें। तो ये सारा इमेजिनरी नंबर है, ये कोई रियल नंबर नहीं है, ये सारा इमेजिनरी पार्ट है। इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए इन्होंने एक नया नंबर बनाया और इस नए नंबर को इंक्लूड करके जितने भी नंबर बनेंगे उनको हम कहेंगे Complex नंबर। तो Complex नंबर बनते कैसे हैं? तो देखो Complex नंबर को हम जेड से डिनोट करते हैं।
और ये नंबर इस तरह से फॉर्म में होते हैं, ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में होते हैं। तो z में यहाँ पे a क्या हो गया, a और b दोनों आपके रियल नंबर होते हैं, लेकिन a भी आपका रियल नंबर होगा, b भी आपका रियल नंबर होगा, लेकिन b के साथ आयोटा मल्टीप्लाई में होता है, तो इसको हम यहाँ पे रियल नंबर कहते हैं और इसको हम यहाँ पे इमेजिनरी नंबर कहते हैं। इसको क्या कहते हैं हम यहाँ पे इमेजिनरी नंबर कहते हैं। तो जो भी, तो एक अगर आपको यहाँ पे एक Complex नंबर बनाना है तो वो इसी तरह के से ऑपरेशन में होगा, यहाँ पे रियल नंबर के साथ कोई ना कोई ऑपरेशन में होगा। तो ये जनरल, जैसे हम Quadratic इक्वेशन को a x square plus b x plus c की फॉर्म में लिखते हैं, तो ये जनरल फॉर्म, स्टैंडर्ड फॉर्म है Complex नंबर का कि एक रियल नंबर के साथ में आपका यहाँ पे रिलेशन में आएगा इमेजिनरी नंबर, और इसी तरह के नंबर को हम यहाँ पे क्या कहते हैं, Complex नंबर कहते हैं। जैसे टू प्लस आयोटा, आयोटा को पहले लिखते हैं थ्री, या इसको I three भी पढ़ सकते हो, या minus two plus iota four. तो इस तरह के नंबर को हम यहाँ पे जो रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर के कॉम्बिनेशन से बनते हैं उनको हम यहाँ पे, अ, यहाँ Complex नंबर कहते हैं। तो आपका रियल नंबर जीरो भी है तो हम इसमें जीरो प्लस आयोटा फोर कहते हैं, तो ये ओनली आयोटा फोर बचेगा। और अगर यही मैं two plus iota into zero कर दूं तो जीरो में आयोटा से मल्टीप्लाई किया तो क्या बचा, ओनली आपका यहाँ पे टू बचा। तो ये भी Complex नंबर है, बट ये क्योंकि इसमें आयोटा के साथ कॉफिशिएंट कौन है, जीरो है, तो ये प्योरली आपका रियल नंबर है। ये प्योरली जैसे आपका इमेजिनरी नंबर है, ये Complex नंबर तो है दोनों, बट ये प्योरली आपको इसको Complex नंबर में तीन तरह से डिफाइन करते हैं। एक तो आपका प्योरली Complex नंबर जिसमें रियल पार्ट भी हो और इमेजिनरी पार्ट भी हो। फिर आपका यहाँ पे जिसमें रियल पार्ट नहीं है उसको हम प्योरली क्या कहते हैं, इमेजिनरी नंबर के यहाँ पे कहते हैं। तो इमेजिनरी Complex नंबर है, और ये प्योरली क्या नंबर है आपका यहाँ पे, इमेजिनरी, और ये आपका यहाँ पे क्या है, प्योरली रियल। अब डेफिनेशन देखें तो a number of the form a plus iota b, definition सब आपको याद होनी चाहिए। इस बार हमारे पास फिफ्टी परसेंट वेटेज जो है वन मार्क के या छोटे क्वेश्चन का ज्यादा है, तो बेसिक अच्छे से आना चाहिए। A number of the form a plus iota b, जो भी number a plus iota b की फॉर्म में होंगे, वहां जहां पे ए और बी कहां से आएंगे, a and b are real numbers, जहां पे ए और बी आपकी रियल नंबर्स होने चाहिए। तो here a is called real part, इसको हम कहेंगे रियल पार्ट, इसको हम आर ई जेड यानी रियल ऑफ जेड, ये जेड को मैंने अभी कहा था Complex नंबर को हम जेड से डिफाइन करते हैं, तो इस जेड का जो रियल पार्ट है उसको हम R E of real of Z short form में ऐसे लिख देंगे। एंड बी, ये जो बी है उसको हम इमेजिनरी पार्ट कहेंगे, उसको I am Z से हम इसको डिफाइन करेंगे, इस तरह से डिनोट करेंगे। रियल पार्ट को आर ई जेड से, जैसे आपको कहा कि इसके अंदर से आप रियल पार्ट क्या है और इमेजिनरी पार्ट क्या है लिख करके बताओ, तो आर ई जेड आपका यहाँ पे टू है और इमेजिनरी आपका नंबर यहाँ पे थ्री है, जिसके साथ इमेज आई मल्टीप्लाई हो रहा है, आयोटा मल्टीप्लाई हो रहा है, वो आपका इमेजिनरी नंबर बनेगा और जो आपका नंबर है वो आपका रियल नंबर बन जाएगा।
ठीक है, तो ये हमने Complex नंबर को समझ लिया। ठीक है, तो अब आपको ये तो चीज समझ में आ गई किन किन नंबर को हम यहाँ पे Complex नंबर कहेंगे। तो जो रियल और इमेजिनरी दोनों से मिलकर बने हैं तो ये भी आपका Complex नंबर है। फिर अगर यहाँ पे साइन अगर मैं चेंज कर दूं ये भी आपका Complex नंबर है। और ओनली मैं अगर टू थ्री फोर या सारे रियल नंबर की बात करती हूँ तो वो भी एक तरह से Complex नंबर है, क्योंकि इसमें इन नंबर्स के साथ में आयोटा के साथ का जो कॉफिशिएंट है वो यहाँ पे क्या है, जीरो है। तो ये रियल नंबर होने के साथ साथ में आपका क्या है, नेचुरल नंबर भी है, ये होल नंबर भी है, ये रैशनल नंबर भी है। तो जब ये सारे नंबर है तो ये ऐसे ही करके Complex नंबर भी है। तो रियल नंबर के अंदर जो भी हमारे नंबर है वो सारे हमारे क्या होते हैं, Complex नंबर होते हैं। तो आप देखो ये हमारा नंबरों का जो हमने ब्रह्मांड बनाया था जहां पे सारे नंबर से वो हमारे पूरे हो गए। अब इसमें हमने जो जो अभी तक हमने नहीं पढ़ा था वो नंबर भी हमने इंक्लूड कर दिया Complex नंबर। तो Complex नंबर का मतलब क्या हुआ, रियल प्लस इमेजिनरी, यानी टू प्लस थ्री आयोटा भी होगा, इसमें ओनली थ्री आयोटा भी होगा, ओनली टू भी होगा, ये भी होगा, ये भी एक तरह से आपका Complex नंबर ही, क्योंकि ये two plus iota into zero की फॉर्म में। तो ये हमारा पूरे नंबर सारे अब हमारे पूरे हो गए, नंबर्स का नॉलेज अब हमारा यहाँ पे पूरा हो गया, क्योंकि अंदर जितने भी नंबर हैं उनको हम Complex नंबर की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो सारे ही नंबर आपके यहाँ पे क्या है, Complex नंबर है। जैसे सारे नेचुरल नंबर होल नंबर है, सारे नेचुरल होल नंबर इंटीजर्स हैं, सारे natural number whole number integers आपके यहाँ पे क्या है, रैशनल नंबर है, और सारे natural number whole number integers और रैशनल नंबर आपके यहाँ पे क्या है, रियल नंबर है। ऐसे ही ये सारे नंबर मिला करके भी आपके Complex नंबर है, क्योंकि हम इस ओनली टू को इस तरह से मल्टीप्लाई करके Complex नंबर की फॉर्म में लिख सकते हैं। लेकिन ये प्योरली Complex नंबर है, ये इमेजिनरी नंबर है, और ये प्योरली आपका यहाँ पे रियल नंबर है। ये तीन तरह के नंबर हम Complex नंबर के अंदर देखते हैं। अब एल्जेब्रा ऑफ Complex नंबर देख लेते हैं कि Complex नंबर पे कौन कौन सी एल्जेब्रा लगती है। जैसे रियल नंबर पे आप करते हैं, रियल नंबर को आप ऐड करोगे तो आपको फिर से रियल नंबर मिलेगा, उसको माइनस करने पर फिर से रियल नंबर मिलता है। आप सब्ट्रैक्ट करो, मल्टीप्लाई करो, डिवीजन करो, किन्हीं भी रियल नंबर पे आप इन चारों में से कोई भी ऑपरेशन लगाओ आपको हमेशा रियल नंबर मिलता है। तो वैसे भी हम यहाँ पे Complex नंबर पे भी देखते हैं। तो एडिशन ऑफ Complex नंबर यहाँ पे क्या हो गया कि आप कोई भी दो Complex नंबर ले लो, यहाँ पे लेट की मैंने Z1 लिया a प्लस आयोटा b, तो यही है कि अगर आप दो Complex नंबर को ऐड कर रहे हो तो आपको फिर से Complex नंबर ही यहाँ पे मिलेगा। और Z2 हमने यहाँ पे क्या लिया, देखो बहुत सारी थ्योरी है इसमें तो आराम से पढ़ना है आपको। तो दो नंबर ले लिए, एक Z1 ले लिया, एक Z2 ले लिया। अब हम यहाँ पे करके देखते हैं क्या दो Complex नंबर को ऐड करने पर हमें फिर से Complex नंबर मिलता है। तो ये a प्लस आयोटा b हो गया, then plus c plus iota यहाँ पे d हो गया। तो रियल नंबर को रियल नंबर से ऐड करना होता है तो a प्लस c हो गया, और Complex नंबर को Complex नंबर से ऐड करना होता है तो इसके पास भी आई है, इसके पास भी आई है, हम बाहर लिख लें तो ये आपका हो गया b प्लस डी बच जाएगा। तो यस, जब हमने दो Complex नंबर को ऐड किया तो फिर से हमें real part plus imaginary part की फॉर्म में आंसर मिल रहा है। इसका मतलब यहाँ पे दो Complex नंबर को ऐड करने पर हमें फिर से एक Complex नंबर मिल रहा है। अब इसको एग्जाम्पल से समझते हैं।
तो let z one two plus iota three और जेड टू हमारा फोर प्लस आयोटा सिक्स है, तो z one plus z two यहाँ पे क्या हो जाएगा, इनको ऐड करो, पहले जैसे सेपरेट सेपरेट लिख लो और उसके बाद रियल को रियल से और इमेजिनरी को इमेजिनरी से ऐड करेंगे। टू प्लस फोर तो ये हो गया आपका सिक्स, फिर इसमें भी आयोटा, इसमें भी आयोटा, तो हम आयोटा को बाहर ले लें और सिक्स प्लस थ्री तो ये हो गया आपका नाइन, यानी कि ये आपका क्या आया सिक्स प्लस आयोटा नाइन, तो ये ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में है, that means ये हमारा Complex नंबर है। अब देखो यहाँ पे एडिशन के लिए कुछ एडिशन की जो प्रॉपर्टी है वो यहाँ पर आ, मतलब Complex नंबर का जो यहाँ पे आप ऐड कर रहे हो ये कुछ प्रॉपर्टीज को भी सेटिस्फाइड करता है। तो कौन कौन सी प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाइड करता है वो प्रॉपर्टीज हमें देखनी है कि ये जो हम दो नंबर का एडिशन कर रहे हैं ये बहुत सारी प्रॉपर्टीज को भी सेटिस्फाइड करता है। तो देखो ये प्रॉपर्टीज आपकी मेनली एडिशन में और मल्टीप्लीकेशन में सेटिस्फाइड होती है क्योंकि यहाँ पे ऑर्डर का फर्क नहीं पड़ता। मैं z one plus z two करूं या z two plus z one करूं, आंसर मेरा सेम ही आना है। तो now addition of complex number satisfies the following properties. तो कौन कौन सी प्रॉपर्टी? फर्स्ट लॉ है आपका क्लोजर लॉ। क्लोजर लॉ का मतलब यहाँ पे क्या होता है, जो हमने अभी ऊपर किया कि दो Complex नंबर को आप ऐड करोगे तो हमें फिर से Complex नंबर ही मिलेगा। तो ये हमने यहाँ पे प्रूव करके दिखा दिया। हमने Z1 लिया, Z2 लिया, इसको सॉल्व किया और देखा कि हमें फिर से एक Complex नंबर मिल रहा है। जैसे दो रियल नंबर को ऐड करने पर आपको रियल नंबर मिलता है, टू प्लस थ्री आपका फाइव हो गया तो फाइव हमारा रियल नंबर है, टू थ्री भी रियल नंबर है। सेम वैसे ही दो रियल नंबर को ऐड, दो Complex नंबर को ऐड करने पर भी हमें Complex नंबर ही मिल रहा है। तो ये क्लोजर लॉ को यहाँ पे सेटिस्फाई करता है। Now second, now next law है आपका कम्यूटेटिव लॉ। तो कम्यूटेटिव लॉ आपका यहाँ पे क्या कहता है, तो हम भी Complex नंबर के लिए दे रहे हैं। For any two complex number z one and z two के लिए क्या होगा कि अगर आप z one plus z two करो तो वो आपका z2 plus z one के इक्वल होगा। ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पे z1 plus z2 किया, अगर मैं z2 plus z1 करूंगी तब भी मेरा यही आंसर आएगा। तो देखो बहुत सारे लॉ है, मैं सबको एग्जाम्पल से नहीं समझा रही हूँ, आप ये खुद इसको प्रैक्टिस करके देख लेना। ठीक है, थ्योरी इसकी बहुत ज्यादा Introduction के लिए, और लेकिन ये हमारे लिए आगे कंपटीशन एग्जाम के लिए या इस चैप्टर को सॉल्व करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये छोटी छोटी चीजें आपको पढ़नी है यहाँ पे। तो क्लोजर लॉ क्या होता है? क्लोजर लॉ का मतलब होता है कि दो यहाँ पे Complex नंबर को ऐड करो, मैं फिर से Complex नंबर मिलेगा, ये हमने देख लिया। कम्यूटेटिव लॉ यहाँ पे क्या कहता है कि अगर आप दो Complex नंबर को मैं z1 plus z2 करो या पहले दूसरे को ऐड करो या दूसरे पहले को ऐड करो, आपको आंसर यहाँ पे सेम मिलेगा। तो सेम मिलेगा। अब z1 plus z2 मैंने कर दिया, अब z2 plus z1 करना है, इसको मैं पहले रख दूं, इसको बाद में रख दूं, एडिशन में थोड़ी ना कोई ऑर्डर का फर्क पड़ता है। Now associative law हमारा यहाँ पे क्या कहता है कि इसमें थ्री Complex नंबर होंगे। ये सारे लॉ हमने पहले भी पढ़े हुए हैं। तो अगर हम पहले दो को ऐड करें और फिर हम इसमें तीसरे को ऐड करें तो ये आपका किसके इक्वल आएगा? देखो z1 plus z2 किया, फिर हमने इसमें तीसरा ऐड किया, और अब यहाँ पे क्या करेंगे, हम लास्ट टू को ऐड करेंगे, यानी z2 plus z3 को ऐड करके फिर उसमें z1 का ऐड करेंगे, तो ये भी आंसर सेम आएगा। तो सेम आएगा, ये तो सिंपल लॉजिक है। आप यहाँ पे कोई भी रियल नंबर के लिए भी ये ट्रू है और ये Complex नंबर के लिए भी ट्रू है। आप इसमें कोई भी Z one, Z two, Z three, कोई भी एग्जाम्पल, कोई भी इसकी जगह वैल्यू रख के, कोई भी Complex नंबर रख के, जैसे ये टू प्लस आयोटा थ्री रखा, फोर प्लस आयोटा सिक्स रखा, यहाँ पे सिक्स प्लस आयोटा थ्री करके आप इसको प्रूव करके देखना, ये हमेशा यहाँ पे सेटिस्फाइड होगा, क्योंकि एडिशन मल्टीप्लीकेशन में ऑर्डर का कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी को भी पहले ऐड कर दो। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे देखो एडिटिव इनवर्स, ये इंपॉर्टेंट है। एडिटिव इनवर्स इसके बाद देखेंगे, पहले देखो एडिटिव आइडेंटिटी। तो एडिटिव आइडेंटिटी का मतलब यहाँ पे क्या होता है कि आप Complex नंबर के अंदर ऐसा कोई Complex नंबर ऐड करो कि हमें फिर से वही नंबर मिल जाए, ठीक है। तो जैसे हमने सिंपल रियल नंबर में देखते हैं कि हम रियल नंबर में कौन सा नंबर ऐड करते हैं कि हमें वही का वही नंबर मिल जाए, तो हम जीरो ऐड करते हैं, जैसे टू प्लस जीरो आपको टू ही मिलेगा, फोर प्लस जीरो आपको फोर ही मिलेगा। तो वैसे ही यहाँ पे एडिटिव आइडेंटिटी आपकी यहाँ पे क्या हो जाएगी, अगर मैं z के अंदर यहाँ पर जीरो को ऐड करती हूँ तो मुझे फिर से z ही मिलेगा, यानी ऐसा कौन सा नंबर है जिसको आप Complex नंबर में ऐड करो फिर से आपको वही Complex नंबर मिल जाए, तो वो नंबर है हमारा जीरो। और देखो z यहाँ पे एग्जाम्पल के जैसे अगर मैं यहाँ पे देखती हूँ, लेट की मेरा यहाँ पे जो z है वो मैंने यहाँ पे ले लिया टू प्लस थ्री आयोटा, और जो दूसरा ये z1 ले लिया और ये दूसरा मैंने z2 यहाँ पे ले रही हूँ, तो ये z2 मेरा जीरो है, तो जीरो को मैं कैसे लिख सकती हूँ, जीरो प्लस आयोटा जीरो, ये भी मेरा Complex नंबर है क्योंकि जीरो मेरा रियल नंबर है, तो ये थोड़ी ना कहा है कि आप दो ए और बी सेम नहीं रख सकते। तो अब यहाँ पे इसको अगर मैं ऐड करती हूँ z1 प्लस z2 करती हूँ तो मेरा आंसर क्या आएगा, two plus three iota plus zero plus iota zero हो गया। तो क्या हो जाएगा, ये इक्वल रियल रियल से ऐड होगा, टू प्लस जीरो हो गया, प्लस आयोटा कॉमन ले लें और ये थ्री प्लस जीरो हो जाएगा, तो ये आपका फिर से वही नंबर आ गया। देखो टू प्लस जीरो टू हो गया और थ्री प्लस जीरो आपका यहाँ पे थ्री होता है, तो ये आयोटा थ्री आ गया। तो यहाँ देखो ये आपका Z one plus Z two आपका अगेन वही आ रहा है जो जेड वन था, यानी कि जो आपकी एडिटिव आइडेंटिटी है वो यहाँ पे क्या है, जीरो। और इसको अगर हम Complex नंबर की फॉर्म में लिखे तो इसको हम जीरो प्लस आयोटा कहते हैं, और इसको हम यहाँ पे क्या कहेंगे, एडिटिव आइडेंटिटी भी कह सकते हैं, या इसको हम जीरो Complex नंबर भी कह सकते हैं। तो आपको पूछे कि जीरो Complex नंबर क्या होता है, तो ये हमारा जीरो Complex नंबर होता है, जिसको किसी भी Complex नंबर में ऐड करने पर हमें फिर से वही Complex नंबर मिल जाता है। अब यहाँ पे एडिटिव इनवर्स देखें तो एडिटिव इनवर्स का मतलब यहाँ पे होता है कि अगर हम किसी नंबर में क्या ऐड करें कि इक्वल जीरो आ जाता है, ठीक है। अभी आपने एडिटिव आइडेंटिटी में क्या देखा, एडिटिव आइडेंटिटी और एडिटिव इनवर्स में डिफरेंस समझना। एडिटिव आइडेंटिटी में का मतलब होता है Complex नंबर में क्या ऐड करें कि वही नंबर मिले, और यहाँ पे जो एडिटिव इनवर्स का मतलब होता है कि हम इस Complex नंबर में क्या ऐड करें कि हमें जीरो मिले। जैसे हम यहाँ पे टू की बात रियल नंबर में देखते हैं तो हम अगर टू में क्या ऐड करके हमें जीरो मिले तो आपको पता है माइनस टू ऐड करेंगे। ये देखो यहाँ पे टू में मैं क्या ऐड करूं कि मुझे आंसर यहाँ पे जीरो मिले, तो आप कहोगे मैम माइनस टू ऐड कर दो। मैं फाइव में क्या ऐड करूं कि मुझे आंसर जीरो मिले, तो आप कहोगे माइनस फाइव कर दो। जो आपका नंबर है उसी का साइन चेंज करके आप उसमें ऐड कर दो। तो एडिटिव आइडेंटिटी इनवर्स के अंदर भी आपका यही होगा, प्लस के प्लस का नंबर है तो उसका माइनस हो जाएगा। तो यानी कि इसका मतलब क्या होता है कि आप z में क्या ऐड करो कि आपको जीरो मिले, तो आप कहोगे माइनस का z ऐड कर दो, प्लस माइनस माइनस तो z माइनस z कैंसिल होकर यहाँ पे जीरो हो जाएगा। तो कैसे आप उसको नंबर बनाओगे, तो यहाँ पे जो माइनस जेड है उसको हम एडिटिव इनवर्स भी कहते हैं और नेगेटिव ऑफ जेड भी कहते हैं, ठीक है, ये माइनस जेड। अब देखो एग्जांपल समझते हैं। लेट की मेरे पास जेड है टू प्लस आयोटा थ्री है। अब मुझे बनाना है जेड प्लस, यहाँ पे क्या ऐड करेगी मेरा जीरो आ जाए, तो मैं यहाँ पे क्या करती हूँ माइनस ऑफ जेड करती हूँ। तो यहाँ पे माइनस ऑफ जेड यानी क्या हो जाएगा, बाहर सबके अंदर जो भी है उसके साइन चेंज हो जाएंगे, जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा, जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा। तो अभी तो दोनों प्लस है, ये रियल नंबर भी प्लस है और इमेजिनरी पार्ट भी प्लस है, तो दोनों नेगेटिव हो जाएंगे। Minus plus minus two, minus plus minus iota three हो गया। तो अब अगर मैं इसको ऐड करती हूँ तो ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, नाउ इसको मैं यहाँ पे z1 ले लेती हूँ, इसको मैं यहाँ पे, इसको मैं अभी z2 कह देती हूँ। तो now z1 plus z2 यहाँ पे क्या हो जाएगा, z1 कितना है टू प्लस आयोटा थ्री है और प्लस z2 कितना है तो minus two minus iota three है। सॉल्व करो इसको, two plus iota three plus minus minus two plus minus minus iota three, तो ये टू से टू कैंसिल हो गया, आयोटा थ्री से आयोटा थ्री कैंसिल हो गया, आंसर हो गया जीरो। तो एडिटिव इनवर्स क्या होता है, उसी का नेगेटिव। ये देखो ये वन मार्क के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट आपको रोल प्ले करेंगे। तो आपको यहाँ पे कहेंगे एडिटिव आइडेंटिटी क्या होती है, तो एडिटिव आइडेंटिटी आप कह दोगे कि एडिटिव आइडेंटिटी हमारी जीरो आइडेंटिटी होती है, जीरो प्लस आयोटा जीरो होता है। एडिटिव इनवर्स क्या होता है, तो जो भी नंबर आपको दिया है उसका आप साइन चेंज कर दो, तो जेड दिया है तो माइनस ऑफ जेड आपका एडिटिव इनवर्स होता है। तो ये हमारे एडिशन के अंदर जो भी प्रॉपर्टी थी वो हो गई। अब हम डिफरेंस ऑफ Complex नंबर देखते हैं, दो Complex नंबर का डिफरेंस करके देखते हैं। तो इसका मतलब भी यहाँ पे क्या होगा, जैसे दो Complex नंबर का एडिशन Complex नंबर होता है, वैसे ही दो दो Complex नंबर का डिफरेंस भी Complex नंबर होगा। तो देखो जो डिफरेंस आपका होता है उसमें ऑर्डर मैटर करता है, तो यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज यहाँ पे नहीं होगी, ये क्लोजर लो या एसोसिएटिव लो यहाँ पे हम नहीं देखेंगे। तो लेट z1 जो है वो आपका टू प्लस थ्री आयोटा है और z2 आपका यहाँ पे फोर प्लस सिक्स आयोटा है या आयोटा सिक्स, आगे पीछे कहीं भी लिख लो, पर बुक में आपके सारे आयोटा पहले लिखे हुए हैं। तो नाउ अब यहाँ पे आपका z1 माइनस z2 करते हैं, तो ये टू प्लस थ्री आयोटा है और बीच में माइनस z2 यानी फोर प्लस आयोटा सिक्स है। सॉल्व करके देखो, two plus three iota minus plus minus four हो गया, minus plus minus iota six हो गया। तो सॉल्व करो, ये रियल नंबर रियल नंबर से सॉल्व होगा तो टू माइनस फोर हो गया, plus three iota minus iota six कर देंगे, तो टू में से फोर गया तो टू ही बचा, लेकिन साइन आएगा नेगेटिव क्योंकि फोर बढ़ा है। फिर थ्री आयोटा में से सिक्स आयोटा गया तो यहाँ पे आपका थ्री आयोटा बचेगा, लेकिन साइन आएगा नेगेटिव क्योंकि सिक्स बढ़ा है। तो ये वैसे हो गया थ्री थ्री सिक्स चॉकलेट में से थ्री चॉकलेट गई तो थ्री चॉकलेट बच गई। तो ये हमारा यहाँ पे जो नंबर बना है ये हमारा फिर से Complex नंबर है क्योंकि ये ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में है। ए और बी आपके कोई भी इंटीजर्स हो सकते हैं, नेगेटिव हो सकते हैं, पॉजिटिव हो सकते हैं, कोई भी रियल नंबर हो सकता है। तो हमने यहाँ पे क्या देखा कि दो Complex नंबर का डिफरेंस हमारा फिर से क्या आ रहा है, यहाँ पे Complex नंबर आ रहा है। अब हम मल्टीप्लीकेशन देखते हैं, इस, इसके अंदर कोई प्रॉपर्टी नहीं है। थर्ड हमारा यहाँ पे देखेंगे मल्टीप्लीकेशन, उसके बाद देखेंगे डिवीजन।
तो multiplication of two complex number, तो लेट यहाँ पर भी हम दो नंबर लेते हैं, तो वेरिएबल की फॉर्म में भी मैं लूंगी और एग्जाम्पल भी समझाऊंगी, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है आगे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। प्लस माइनस करना सिंपल है, लेकिन मल्टीप्लीकेशन आपको समझना पड़ेगा। जैसे हम दो ब्रैकेट को सॉल्व करते थे वैसे ही यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो Z1 हमारा a plus iota b हो गया, Z2 हमारा c plus iota d हो गया। तो Z1 Z2 यहाँ पे क्या हो जाएगा, दोनों का product a plus iota b और c plus iota d हो गया। तो जब भी आपको क्वेश्चन आएगा आगे कि आप Z1 Z2 find करो, तो या तो आप इसको ब्रैकेट जैसे हम सॉल्व करते थे वैसे भी कर सकते हो, या डायरेक्ट आप यहाँ पे लास्ट स्टेप जो आएगी वो याद रख लो और उससे भी कर सकते हो। तो इसको हम कैसे सॉल्व करते थे, पहले ए को दो ब्रैकेट हम कितनी बार सॉल्व कर चुके हैं जब हमने यहाँ पे इससे पहले टेंथ क्लास में क्वेश्चन किए, तो पहले ए को हम लिखेंगे c plus iota d के साथ में, फिर प्लस आयोटा बी को हम यहाँ पे लिखेंगे c plus iota d के साथ में। ऐसे ही करते थे ना, जब हम मिडिल टर्म स्प्लिट करते थे तो ये टर्म आती थी तो हम कॉमन को एक बार लिख लेते थे और जो कॉमन लिए उसको एक साथ लिख लेते थे। वैसे उल्टा अब हम चल रहे हैं। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए को अंदर मल्टीप्लाई करो तो ये ए सी हो गया, प्लस आयोटा ए डी हो जाएगा, फिर ये आपका आयोटा बी सी हो जाएगा, प्लस आयोटा इंटू आयोटा तो आयोटा का स्क्वायर और ये बी डी हो गया। ठीक है, तो अब आप यहाँ पे देखो इसको सॉल्व करते हैं, A C plus iota A D plus iota B C, ऐसे जैसे आयोटा का तो आयोटा ही रहेगा, ये कोई चेंज नहीं होगा। लेकिन हमें यहाँ पे एक चीज पता है, आयोटा स्क्वायर जो होता है वो हमारा माइनस वन होता है। अभी मैंने आपको समझाया था जब मैंने इसको सॉल्व किया था, आ, यहाँ पर देखो, ये देखो यहाँ पे मैंने आपको सॉल्व करके दिखाया था ना, आयोटा स्क्वायर, आयोटा स्क्वायर यहाँ पे आ, कहाँ गया, यस ये रहा आयोटा स्क्वायर है ना। आयोटा का मतलब क्या होता है, under root of minus one, under root of minus one का स्क्वायर आपका यहाँ पे माइनस वन आ गया था। तो ये आपका x square equal to minus one put करने पर इक्वेशन जीरो आएगी। तो यहां से हमने क्या देखा था कि आयोटा स्क्वायर हमारा माइनस वन के इक्वल होता है, यहीं से हमने सीखा था। अभी आगे और देखेंगे इनके और क्या चीज इसमें से याद रखनी है। तो आयोटा स्क्वायर हमारा माइनस वन होता है, तो हम यहाँ पे इसकी जगह पे क्या रख लेते हैं, माइनस वन रख लेते हैं, और बाकी बाकी हमारा बी डी ऐसे ही रहेगा। अब इसको सॉल्व करो, अब इसको सॉल्व करेंगे, देखो ये भी रियल नंबर बन गया, इधर भी आयोटा नहीं है तो ये भी आपका रियल नंबर बन गया। तो A C plus minus minus B D हो गया। हम इसी फॉर्म में लिखेंगे ना कि ये फिर से हम दिखाएं कि जेड वन जेड टू यानी दो Complex नंबर को मल्टीप्लाई करो तो हमें फिर से Complex नंबर मिलता है। तो ये, ये दोनों रियल पार्ट को एक साथ लिख दिया। अब ये इसके पास भी आयोटा है, इसके पास भी आयोटा है, तो आयोटा बाहर लिख लो और A D plus B C कर दो, यानी इन दोनों में से आयोटा हमने यहाँ पे क्या कर दिया है, कॉमन ले लिया है इन दोनों में से। तो ये आपका रियल पार्ट हो गया, ये आपका इमेजिनरी पार्ट हो गया, यानी ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में आपका ये यहाँ पे आंसर आ गया। तो किन्हीं भी दो नंबर को इस तरह से आप मल्टीप्लाई करते हो तो यह आपका आंसर आएगा। या तो इसको याद रख लो या फिर आप इसको यहाँ पे क्या करो कि इस तरीके से आप ब्रैकेट खोल करके सॉल्व करते हो। अब एक एग्जाम्पल देखें, ओके, तो Z1 में थ्री प्लस आयोटा फाइव ले लिया, Z2 two plus iota six ले लिया, तो Z1 into Z2 क्या हो जाएगा, वही आप ब्रैकेट की फॉर्म में लिख लो। तो देखो ब्रैकेट की फॉर्म में तो आपको सॉल्व करने आ गया ना, मैं अब आपको सीधा सॉल्व करा देती हूँ। सीधा सॉल्व करने का मतलब इस फॉर्मूला से ब्रैकेट तो आप ओपन कर लोगे। तो अब यहाँ से देखो ए कौन है आपका थ्री है, बी कौन है यहाँ पे फाइव है, सी कौन है टू है और डी कौन है यहाँ पे सिक्स है। तो मुझे पता है A C minus B D होता है plus iota A D plus B C होता है। तो मैं सीधा वैल्यू रख दूं ए, ये वाला फॉर्मूले के अंदर ए सी, तो ए सी आपका यहाँ पे क्या हो गया थ्री इंटू टू हो गया, माइनस ए, ये A C minus B D, तो बी डी कौन है तो फाइव इंटू आपका यहाँ पे क्या हो गया सिक्स हो गया। फिर आपका यहाँ पे प्लस होगा, फिर आयोटा ए डी, तो ये थ्री इंटू सिक्स हो गया और प्लस आपका यहाँ पे क्या हो गया बी सी, तो ये हो गया फाइव इंटू टू। तो इस तरह से आपको याद है तो आप डायरेक्ट कर सकते हो, नहीं तो जैसे मैंने सॉल्व करा है इसको पहले थ्री को इस ब्रैकेट के साथ लिखो, फिर आयोटा फाइव को इसके साथ लिखो, इस तरह से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। तो थ्री टू जा सिक्स हो गया, माइनस का यहाँ पे थर्टी हो गया, फिर प्लस ये आयोटा हो गया, सिक्स थ्री जा एटीन हो गया और पांच दूनी दस हो गया। ठीक है, अब आपका यहाँ पे आंसर क्या आ गया, तीस में से छह गया तो माइनस का चौबीस आ गया, माइनस का ट्वेंटी फोर आ गया, plus iota eighteen plus ten तो ये आपका हो गया ट्वेंटी एट, तो ये आपका कितना आ गया minus twenty four plus iota twenty eight. तो ये भी हमारा क्या है Complex नंबर आ रहा है, हमने इसको शो करके दिखा दिया। तो यहाँ पे मैंने ये इसलिए प्रूव करके दिखाया है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, आगे क्वेश्चंस में आपके यूज आएगा। तो कहीं भी कोई टेंशन नहीं लेना, आराम से धीरे धीरे पढ़ो, बहुत लंबा ये वीडियो जाने वाला है तो आराम से बीच में ब्रेक ले लेके पढ़ो। बहुत सिंपल चीज है, हम जो पहले करते आ रहे थे रियल नंबर में हमने देखा था, वही हम यहाँ पे Complex नंबर में देख रहे हैं। तो मल्टीप्लीकेशन की भी कुछ प्रॉपर्टीज है, तो मल्टीप्लीकेशन ऑफ Complex नंबर भी कुछ प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करता है। जैसे हमने पहले पांच प्रॉपर्टी एडिशन में देखी थी, तो वही पांच प्रॉपर्टी हम यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन में ही भी देखेंगे। तो इन दोनों में ही क्यों देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ये दोनों में ऑर्डर का मैटर नहीं करता। लेकिन अगर आप सब्ट्रैक्शन में A plus A minus B करो तो अलग आंसर आता है, बी माइनस ए करो तो अलग आंसर आता है। तो ओनली ये दो ही एडिशन और मल्टीप्लीकेशन में ही कुछ प्रॉपर्टीज है यहाँ पे। तो फर्स्ट आपका क्लोजर लॉ, क्लोजर लॉ आपको यहाँ पे पता है, जो अभी हमने यहाँ पे सॉल्व किया वैसे ही है कि दो Complex नंबर को मल्टीप्लाई करने पर हमें फिर से Complex नंबर ही मिलेगा। तो ये हम यहाँ पे देख चुके हैं कि दो Complex नंबर को हमने मल्टीप्लाई किया, हमें फिर से Complex नंबर ही मिला। तो ये हमारा क्लोजर लॉ है। कम्यूटेटिव लॉ का मतलब क्या हो गया कि आप Z1 Z2 करो या Z2 Z1 करो, मैंने अभी कहा ना ऑर्डर मैटर नहीं करता है, तो Z1 Z2 किया Z2 Z1 किया, आंसर मेरा सेम ही आएगा। तो ये हम करके देख सकते हैं। एसोसिएटिव लॉ में क्या होता है, हमेशा एसोसिएटिव लॉ में थ्री सेट होते हैं, तो एक Z1 है, एक Z2 है, Z3, three complex number है। तो पहले दो को मल्टीप्लाई करके तीसरे को करो, सेम आंसर आएगा, या पहले को रख करके बाकी दो को मल्टीप्लाई करके फिर इससे मल्टीप्लाई करो, सेम ही आंसर आएगा। ये आप खुद चेक कर लेना, ठीक है, आपको सिर्फ ये लॉ माइंड में रखना है। अब मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, अभी।
मल्टीप्लिकेशन की बात कर रहे हैं तो मल्टीप्लिकेशन में ऐड करने पर नहीं, मल्टीप्लिकेशन में आपका यहाँ पे आएगा मल्टीप्लाई करने पर, यानी कि एडिशन में अगर हम इस आइडेंटिटी को देखते हैं तो ऐड करने पर वही नंबर आना चाहिए, और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी की बात करते हैं तो किसी Complex नंबर में क्या मल्टीप्लाई करे कि वही नंबर आए, वहां पर क्या ऐड करे कि वही नंबर आए और यहाँ पर क्या मल्टीप्लाई करे कि वही नंबर आए, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। तो, तो डिफरेंस आपको समझ में आ जाएगा। वहां जीरो ऐड करने पर वही नंबर आता है और यहाँ पे हमें पता है कि प्रोडक्ट के अंदर वन को मल्टीप्लाई करने पर हमें वही नंबर मिलता है। तो यहाँ पे मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी आपके यहाँ पे क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। एडिटिव आइडेंटिटी क्या थी, जीरो आइडेंटिटी थी, और यहाँ पे आपकी क्या हो जाएगी, वन आइडेंटिटी। तो z into one equal to z होता है, तो इसको हम यहाँ पे मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी कहते हैं। तो इसको हम यहाँ पे कैसे लिखते हैं, लाइक की, लाइक की देखो z1 को मैं यहाँ पे लेती हूँ a प्लस आयोटा b लेती हूँ, ये चीज आप अच्छे से समझना। और z2 को यहाँ पे मेरा वन है क्योंकि z1 इंटू z2 मेरा फिर से z आ रहा है, तो मैंने इसको z1 ले लिया, ये z2 ले लिया। तो वन को मैं यहाँ पे Complex नंबर की फॉर्म में लिख सकती हूँ, one plus iota one, sorry iota आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जीरो रखेंगे तभी तो ये जीरो बनेगा। तो एडिट यहाँ पे मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी आपकी क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी वन प्लस आयोटा जीरो। इसको हम किसी भी Complex नंबर से मल्टीप्लाई करें हमें वही नंबर मिलेगा। तो ये आपकी यहाँ पे याद रखनी, दोनों के याद रखनी। ये वन मार्क के क्वेश्चंस आते हैं। मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या होती है, तो वन प्लस आयोटा जीरो होती है, और एडिटिव आइडेंटिटी क्या होती है, तो जीरो प्लस आयोटा जीरो होती है। तो अब अगर मैं इसको ऐड करती हूँ, यहाँ पे देखो, सॉरी मल्टीप्लाई करती हूँ, Z one into Z two करें, यानी कि a प्लस आयोटा बी को अगर मैं वन प्लस आयोटा जीरो से मल्टीप्लाई करूं तो हमें पता है आयोटा को जीरो से मल्टीप्लाई करने पर क्या होगा, जीरो बन जाएगा, और वन प्लस जीरो आपका क्या होता है, वन ही होता है। तो a plus iota b into one हो जाएगा, और वन से मल्टीप्लाई किया तो वही नंबर मेरा आ रहा है। तो एडिटिव आइडेंटिटी मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या हो जाएगी, वन होती। दिमाग में बस इतना रखो कि क्या ऐड करने पर वही नंबर आएगा, तो जीरो ऐड करने पर आएगा, तो जीरो को आप जीरो प्लस आयोटा जीरो लिख सकते हो। क्या मल्टीप्लाई करने पर वही नंबर आएगा, तो वन मल्टीप्लाई करने पर वही नंबर आएगा, तो वन को आप Complex नंबर की फॉर्म में लिख लो, वन प्लस आयोटा जीरो, बस सिंपल। नाउ मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स देखते हैं। तो इनवर्स का मतलब सुनो, इनवर्स का मतलब क्या होता है, उल्टा। एडिशन का उल्टा होता है सब्ट्रैक्शन। तो वहां पे हमने क्या किया था, क्या नंबर ऐड करने पर वहां पे हमें जीरो मिले, एडिटिव आइडेंटिटी मिले, तो हमने यहाँ पे माइनस जीरो कर दिया। हम किसी भी Complex नंबर में क्या ऐड करें कि हमें जीरो मिले, तो हमने कहा कि मल्टी यहाँ पर जो नंबर आपको दिया है उसके साइन चेंज करके आप उसको ऐड कर लो तो आपको जीरो मिल जाएगा। तो सेम आपका यहाँ पर है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में, हम यहाँ पर देखो multi additive identity, additive inverse के अंदर एडिटिव आइडेंटिटी मिलती है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स के अंदर आपको यहाँ पे मल्टी, मल्टी, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी मिलती है। तो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का उल्टा क्या होता है, डिवीजन होता है ना। तो यहाँ पे आप z के अंदर क्या डिवाइड करोगे कि हमें मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी यानी कि वन मिले, तो हमें पता है वन बाय जेड, इसके अंदर हम z ही डिवाइड करेंगे। तो यानी कि हम यहाँ पे डिवाइड नहीं लिखते, जैसे z अपॉन z आपका वन होता है, लेकिन हम कहेंगे कि यहाँ पे वन बाय जेड का हम यहाँ पे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। और जहां पे क्या होना चाहिए, z यहाँ पे जीरो नहीं होना चाहिए। तो z का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या हो जाता है, वन बाय जेड हो जाता है। तो वन बाय जेड को हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, वन बाय जेड को हम यहाँ पे जेड इनवर्स भी लिख सकते हैं। तो इसको हम आगे डीप में समझेंगे। अभी मेरा एक और मॉड्यूलस वाला जो आगे टॉपिक आएगा, इसको हम किसी और तरीके से, क्योंकि ये मेन क्वेश्चन आपका है कि आप किसी भी Complex नंबर का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कैसे फाइंड करते हो। तो भी जब ये वीडियो लास्ट होगा तो एक एग्जाम्पल से मैं एक्सप्लेन करूंगी मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हम कैसे फाइंड करते हैं। दो मेथड है, एक ये वाला मेथड है, एक यहाँ पे दो और मेथड है। जब उसको भी मैं इंट्रोड्यूस कर दूंगी तो दोनों मेथड से हम एक साथ सॉल्व करेंगे। अभी सिर्फ आप इतना याद रखो कि मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होती है one plus iota zero, additive inverse multiplicative inverse होता है वन बाई जेड, यानी कि जेड इनवर्स, जो भी नंबर दिया है उसी नंबर से आप यहाँ पे डिवाइड करो तो ये आपका क्या हो जाता है, यहाँ पे जेड इनवर्स होता है। अब कैसे फाइंड करते हैं वो हम आगे देखेंगे। नाउ यहाँ पे जो मल्टीप्लिकेटिव Complex नंबर के लिए जो प्रॉपर्टीज है उसमें एक और लॉ है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में हमारे यहाँ दो तरीके से हैं। तो इसमें हम थ्री Complex नंबर लेते हैं, Z one, Z two, Z three. और यहाँ पे फर्स्ट लॉ होता है Z1 को बाहर रखो, Z1, Z2 plus Z3 अंदर है। तो ये आपका यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर दो Z1 को, ये ब्रैकेट तो हमें खोलने आता है, बट इसको आपको एक नाम दिया हुआ है, इस तरह से इसको डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ कहते हैं कि हम Z1 को इसके साथ भी डिस्ट्रीब्यूट कर दें, इसके साथ भी कर दें। तो Z1 Z2 के साथ चला जाएगा, फिर प्लस Z1 आपका Z3 के साथ चला जाएगा। और सेम अगर हम Z1 को आगे ना रख करके पीछे करके इसको सॉल्व करें तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, तब भी आपका यही आंसर आएगा। Z1 plus Z2 कर लो और Z3 को हम मल्टीप्लाई करें तो देखो Z1 into Z3 हो जाएगा, ये Z3 पहले इससे मल्टीप्लाई, फिर plus Z2 into Z3 हो जाएगा, Z2 into Z3 हो जाएगा। तो ये हमारा यहाँ पे क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ हो गया। तो ये भी आप प्रूव करके देख सकते हो, Z1 Z2 Z3 कोई भी Complex नंबर ले लो और आप प्रूव करके देखो, आप यहाँ पे लेफ्ट इक्वल टू आपका क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा। ठीक है, तो हर लॉ को अगर मैं यहाँ पे प्रूव करके दिखाऊंगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो आप इसको ट्राई करो, कहीं पे भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप मुझसे पूछ लेना, क्योंकि मैंने आपको, हम रियल नंबर के अंदर ये सारे ऑपरेशन कर चुके हैं, तो मुझे लगता है कि आप Complex नंबर के अंदर भी इजीली कर पाओगे। कुछ कुछ मेनली ऑपरेशन मैंने आपको सॉल्व करके दिखा दिए थे। एडिशन कैसे होता है, एडिशन आपको करने आता है, एडिशन करने के बाद आपका Complex नंबर बन जाएगा। मल्टीप्लीकेशन करने का मैंने एग्जांपल समझा दिया कैसे मल्टीप्लाई होता है, तो बाकी चीज आप यहाँ पे कर लोगे। अब लास्ट हमारा क्या बचा, डिवीजन। तो डिवीजन करके देखा, तो division of two complex number, given two complex number, हमें कोई भी दो Complex number z1 and z2 दिए होंगे, तो अगर हमें z1 upon z2 find करना है तो डिनोमिनेटर कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। तो एक्चुअल में जो दो नंबर का डिवीजन होता है वो इस तरह से होता है z1 into one upon z2, यानी कि हम यहाँ पे वन बाय जेड टू का यहाँ पे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। z1 as it is रहेगा और यहाँ वन बाय जेड टू का मल्टीप्लाई करेंगे। अब ये वन बाय जेड टू क्यों लिख रहे हैं, तो देखो एक एग्जाम्पल से समझाते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक एग्जाम्पल से, डिवीजन नॉर्मल डिवीजन नहीं होगा, जैसे अभी तक हमने तीन पढ़े ना, एडिशन पढ़ा, मल्टीप्लीकेशन पढ़ा, हमने सब्ट्रैक्शन पढ़ा, लेकिन डिवीजन इतना सिंपल नहीं होता है। डिवीजन आपका बिल्कुल अलग तरीके से काम करता है। कैसे, तो लेट के यहाँ पे देखो z1 को मैंने लिया six plus three iota and z2 को मैंने यहाँ पे लिया टू माइनस आयोटा। अब मुझे यहाँ पे फाइंड करना है z1 upon z2 find करना है। तो ये हो गया मेरा six plus three iota upon, इसको टू माइनस आयोटा भी लिख सकते हैं, और इसको हम यहाँ पे इस तरह से six plus three iota into one upon two minus iota ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ऐसे क्यों लिख रहे हैं वो भी अभी मैं आपको बताती हूँ। तो आप यहाँ पे एक चीज आपने पढ़ी है क्लास टेंथ के अंदर, ये यहाँ पे देखो आप उसी से सा, सारा कुछ क्लास टेंथ से रिलेट करके ही पढ़ा रही हूँ ताकि आप इजीली समझ जाओ। जब हम किसी इक्वेशन को सॉल्व करते थे और सॉल्व करते करते मेरा फाइव अपॉन रूट टू आ गया, तो हम क्या कहते थे, हम कहते थे हम रूट का नंबर जो है वो डिनोमिनेटर में नहीं रख सकते हैं, तो हम इसको डिनोमिनेटर से रूट नंबर को हटाने क्या करते थे, वही रूट नंबर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते थे। तो five into root two, five आपका रूट टू हो जाता था और root two into root two में पता है टू होता है। तो ये हमारा रूल था। अब यही, ये तो एक सिंगल नंबर आ गया, अगर यही आपका यहाँ पे आ गया रूट टू माइनस वन की फॉर्म में आ गया, five one root two minus one आ गया, तब भी हम यही कहते थे कि हम नाइन्थ क्लास में पढ़ा है, हमने टेंथ क्लास में सॉल्व किया है कि हम डिनोमिनेटर में रूट वाला नंबर नहीं रखते हैं, तो सिंगल नंबर होता है तब तो इसी को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, लेकिन जब ये रूट टू माइनस वन एक रैशनल और इररेशनल का रिलेशन का नंबर होता है तो हम कहते थे कि जो भी ये साइन है उसके अपोजिट साइन से आप ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। हम यही कहते थे रूट ऐसे ही हटेगा, क्योंकि हमें डिनोमिनेटर में A square minus B square बनाना होता था, क्योंकि ए प्लस बी और ए माइनस बी अगर होगा तो हम A square minus B square करेंगे, रूट तभी हट सकता है जब उस नंबर का स्क्वायर करो। तो ए माइनस बी हमारे पास है तो ए प्लस बी से करेंगे, ए प्लस बी है तो ए माइनस बी से करेंगे, और कुछ भी करके डिनोमिनेटर में A plus B A minus B बनाएंगे। तो फाइव इंटू आपका यहाँ पे क्या हो गया, रूट टू प्लस वन हो गया, और ये A plus B A minus B तो ए स्क्वायर, तो रूट टू का स्क्वायर टू हो गया, माइनस और वन का स्क्वायर बी स्क्वायर वन का स्क्वायर वन हो गया, और ये हमारा यहाँ पे आंसर आ गया root two plus one divided by two minus one, one होता है तो वन लिखने की कोई जरूरत नहीं है। तो सेम का सेम रूल आपका यहाँ पे इसमें भी लगेगा, सेम रूल। आप डिनोमिनेटर में कभी भी Complex नंबर को ऐसे ही नहीं छोड़ोगे, ये हमारा सोल्यूशन नहीं है। ये तो हमने क्या किया, अभी लिखा ही तो है, सॉल्व कहाँ किया, एडिशन में ऐड कर रहे थे, रियल को रियल से कर रहे थे, जब हम डिफरेंस कर रहे थे तो रियल को रियल से, इमेजिनरी को इमेजिनरी से सब्ट्रैक्ट सॉल्व कर रहे थे, मल्टीप्लीकेशन में हम अलग तरीके से ब्रैकेट ओपन करके सॉल्व कर रहे थे, जो हमने सारा किया हुआ है वही हम कर रहे थे।
अब यहाँ पर जो रूल लगेगा वो जो अभी मैंने आपको इस रूट वाले नंबर का बताया ना, वही लगेगा कि डिनोमिनेटर में हम कभी भी आयोटा को नहीं रखते हैं। तो इसको हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको हटाने के लिए हमें रैशनलाइज करना पड़ेगा। तो रैशनलाइज कैसे करते हैं, जो नीचे नेगेटिव नंबर है तो ऊपर हम पॉजिटिव से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं। ये देखो, ये पूरा इससे कैंसिल होके वन ही तो रहा, वन से तो मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो ये इसका सॉल्व करने का तरीका होता है, क्योंकि हमें इसी को रैशनलाइज करना है, इसीलिए हम इसको मल्टीप्लाई की फॉर्म में लिखते हैं। तो समझ में आ गया फंडा यहाँ पे क्लियर, ठीक है। कुछ नहीं किया है, सारा कुछ हमने क्लास टेन से रिलेट किया, क्योंकि ये भी एक नंबर है तो नंबर की प्रॉपर्टीज तो लगभग सारी सेम ही होगी ना। तो ये ये उसने रूट वाली प्रॉपर्टी को यहाँ पे ले लिया। हम जैसे डिनोमिनेटर में रूट नहीं, वैसे डिनोमिनेटर में आयोटा भी नहीं है। आयोटा डिनोमिनेटर में आया नहीं कि ये गुस्सा हो जाएगा, गुस्सा हो गया तो हमें इसको हटाना पड़ेगा, शांत करना पड़ेगा, तो हम डिनोमिनेटर में से आयोटा को हटा देंगे। भाई हमारे पास बहुत सारी प्रॉपर्टी, हम सब कुछ कर सकते हैं। तो ये हो गया सिक्स प्लस थ्री आयोटा, इसको सॉल्व करो तो वन इंटू दिस, तो ये आपका टू प्लस आयोटा ही रहेगा। और नीचे क्या हो जाएगा, a minus b a plus b, तो ए स्क्वायर, हमें आइडेंटिटी अभी पता है, अभी मैंने लिखा ए प्लस बी और ए माइनस बी को हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, a square minus b square. तो टू का स्क्वायर हो गया four minus i, i into i है तो आयोटा का स्क्वायर हो जाएगा। ये देखो a plus b a minus b, a square minus b square हो गया। तो ये आपका यहाँ पे क्या हो गया, सिक्स प्लस थ्री आयोटा हो गया इंटू ये आपका टू प्लस आयोटा हो गया, फोर आयोटा स्क्वायर हमें पता है क्या होता है, तो आयोटा स्क्वायर हमें पता है होता है माइनस वन, तो रखो यहाँ पे माइनस वन, माइनस वन यहाँ पहले से और आयोटा स्क्वायर भी माइनस वन होता है, तो ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो ये हो गया सिक्स प्लस थ्री आयोटा, फिर इंटू ये आपका टू प्लस आयोटा हो गया, माइनस माइनस क्या होता है प्लस होता है, तो फोर प्लस वन हो गया। तो इसका मतलब यहाँ पे आपका आंसर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका six plus three iota into, या फिर यूं लिख दें two plus iota divided by five हो गया, ये इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब आप क्या सोच रहे हो, हो गया यहाँ तक? नहीं, अभी कहाँ सॉल्व हुआ, अभी तो हम आधा पहुंचे। अभी तो हमने जब ये गुस्सा हो गया था ना, अभी तो इसको शांत किया है कि भाई तुम डिनोमिनेटर में आ गए, तुम गुस्सा मत करो। ये बोलता मैं नीचे कभी नहीं आऊंगा, मैं हमेशा ऊपर ही रहूंगा, मैं डिनोमिनेटर में कभी नहीं आऊंगा। भाई अभी तो हमने इसका गुस्सा शांत किया। अब यहाँ पे क्या सॉल्व होगा, ये सॉल्व होगा। अब ये तो आप सॉल्व कर सकते हो, ये Z one into Z two की फॉर्म में, तो इसको हम ब्रैकेट से सॉल्व करो या आइडेंटिटी से सॉल्व करो, ये आप इसको सॉल्व कर देना। तो इसको सॉल्व जब आप कर दोगे तो आप इसको सॉल्व करके देखोगे तो आपका आंसर आएगा one by five nine plus twelve iota आएगा। ठीक है, ये आपका होमवर्क है, न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करना ये आपका होमवर्क है, ये आप कर लोगे, फाइनल आंसर से मैच कर लेना, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, या तो ब्रैकेट खोल के करना या फिर अभी मैंने आपको समझाया था, कहाँ गया ये रहा, ये समझाया था ना Z one into Z two कैसे करते हैं, ये तो ब्रैकेट ओपन करने वाला तरीका था, या फिर सीधा फॉर्मूले में ए सी बी डी की वैल्यू रखो सॉल्व करो, ये हो गया। तो दोनों तरीके से आप इसको सॉल्व करके देख लेना। नाउ नेक्स्ट देखें।
Now my next topic is power of iota. तो ये सबसे काम आने वाला टॉपिक है जो हम Quadratic Equations को या कोई भी इक्वेशन हमारी आती है उसको सॉल्व करने के लिए हम यूज करेंगे। तो अभी हमने आई की दो पावर पढ़ी है। फर्स्ट पावर हमने पढ़ी अगर आई की पावर वन है, आई की पावर वन यही आयोटा हम किसको कह रहे हैं, under root of minus one. फिर इसको जब हमने स्क्वायर किया था तो हमने आयोटा स्क्वायर पढ़ा था, तो आयोटा स्क्वायर से क्या हो गया, रूट कट जाएगा, लेफ्ट में भी स्क्वायर राइट में भी स्क्वायर, रूट कैंसिल हो जाएगा, तो आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन। तो आप सिर्फ एक पावर अगर यहाँ पे याद रख लेते हो तो बाकी सारी पावर जो भी आयोटा की पावर आपकी यहाँ पे आ जाए आप उसको इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन, आपको सिर्फ यही याद रखना है। तो जब भी हम Complex नंबर के एल्जेब्रा को सॉल्व करेंगे तो कभी आई की पावर टू आएगी, कभी आई की पावर हमारी थ्री आएगी, कभी आई की पावर ट्वेंटी फाइव आ जाएगी, कभी आपको कहेंगे आप आई की पावर सिक्सटी नाइन को सॉल्व करके बताओ, तो हम क्या इतनी पावर की वैल्यू को याद थोड़ी ना रखेंगे कि सारी वैल्यू को हम याद करने बैठ जाएंगे। तो ऐसा कोई नहीं होता है, हमें सिर्फ यहाँ पे एक चीज याद रखनी कि आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन होता है। अगर आपको ये वाला याद है तो बाकी सारा आप इसके थ्रू सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पे जो एक मैंने आपको पढ़ाया था ना, dividend equal to divisor into quotient plus remainder, बस उसको आप याद रख के हम बड़ी बड़ी पावर वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो आयोटा की पावर वन हमारे पास आ गया, आयोटा की पावर थ्रू थ्री, सॉरी टू हमारे पास आ गया। एक हम यहाँ पे आयोटा की पावर थ्री और सॉल्व कर लेते हैं। तो आयोटा की पावर थ्री, तो हमें पता है आयोटा स्क्वायर कितना होता है, माइनस वन होता है, तो इसको हम आयोटा स्क्वायर इंटू आयोटा ऐसे लिख सकते हैं। ये पावर को मैंने अलग अलग कर दिया, थ्री को मैंने टू प्लस वन कर दिया, तो आपको पता है आयोटा स्क्वायर कितना होता है, माइनस वन होता है, तो ये माइनस वन इंटू आयोटा यानी कि ये हो जाएगा माइनस आयोटा, ठीक है। और आयोटा की पावर यहाँ पे फोर कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे इसको हम क्या कर सकते हैं, आयोटा की पावर इस तरह से टू इंटू टू कर सकते हैं, कर सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको कहा आपको ये याद होगा तो आप सब कर लोगे। तो आयोटा की पावर टू कितना होता है, माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर यहाँ पे हो गया वन। तो हमें चार वैल्यू मिलेगी जब आयोटा की पावर वन होगा, यानी कि आयोटा की पावर वन अगर कहीं पे भी आता है तो उसको आयोटा ही लिखेंगे। आयोटा स्क्वायर को हम माइनस वन लिखेंगे, आयोटा क्यूब को हम माइनस आयोटा लिखेंगे और आयोटा की पावर फोर को हम यहाँ पे वन लिखेंगे। अब देखो कुछ क्वेश्चन देखो, तो मेनली हमारी ये चार वैल्यू ही आएगी। तो जब, जब भी हम किसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो हम उसको वन की फॉर्म में लाने की कोशिश करते हैं, यानी आयोटा की पावर फोर क्या होता है, वन होता है। तो इसको अगर जो बड़ा से बड़ा नंबर होगा, लाइक कि आपको कहा है कि आयोटा की पावर ट्वेंटी फाइव को आप सॉल्व करके बताओ, तो हम स्क्वायर बनाने से अच्छा फोर के अंदर देखें, जितना हमारा पास बड़ा का बड़ा नंबर है उसको हम यहाँ पे सॉल्व करने के देखें तो और हमारा इजी होगा। तो सिर्फ चार नंबर में आपका आंसर आएगा, या आयोटा आएगा, माइनस वन आएगा, माइनस आयोटा आएगा, या फिर आपका वन आएगा। तो देखो पहले कुछ एग्जाम्पल से देखते हैं और उसके बाद हम इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे वो देखते हैं। तो देखो ये मैं एक एग्जाम्पल लेती हूँ, ए जो है आयोटा की पावर मैंने लिया ट्वेंटी, तो देखो आयोटा की पावर ट्वेंटी है तो मैं अब आयोटा की पावर फोर की फॉर्म में इसको लिख रही हूँ क्योंकि ये मेरा आंसर यहाँ पे वन को लेकर के आएगा। तो मैं यहाँ साइड में डिवाइड करती हूँ। किससे डिवाइड करती हूँ? फोर से। तो ये जब भी आपको इस तरह से बड़ी पावर आती है तो आपको इसी तरीके से करना है। फोर से आप डिवाइड करो, फोर की टेबल में फाइव टाइम आपका ट्वेंटी आ गया तो और जीरो रिमाइंडर बच गया। तो यानी कि हम यहाँ पे ट्वेंटी को क्या लिख सकते हैं? मैं ट्वेंटी को यहाँ पे लिख सकती हूँ कोशंट डिवाइजर इंटू कोशंट होता है, divisor into quotient plus remainder. तो यहाँ पे रिमाइंडर मेरा क्या हो गया? जीरो हो गया। तो जीरो हो गया, इसका मतलब यहाँ पे क्या हो गया कि सारी हमारी इसको हम यहाँ पे लिख सकते हैं आयोटा की पावर फोर इंटू फाइव, ठीक है। और रिमाइंडर हमारा यहाँ पे क्या है? जीरो है। तो आयोटा की पावर फोर हो गया। आयोटा की पावर फोर क्या होता है? मेरा वन होता है, वन की पावर फाइव यानी कि हमारा सीधा का सीधा आंसर यहाँ पे क्या आ गया? वन आ गया। तो ये हमारा वन हो गया। अब और यहाँ पे देखो बी अगर मैं यहाँ पे लेती हूँ आयोटा की पावर में लेती हूँ थर्टी सेवन ले लेती हूँ, ठीक है, आयोटा की पावर थर्टी सेवन ले लेती हूँ। तो अगेन हम यहाँ पे थर्टी सेवन को डिवाइड करेंगे फोर से, तो फोर के टेबल में थर्टी सेवन तो नहीं आता, लेकिन नाइन टाइम में आपका थर्टी सिक्स आता है। तो thirty seven minus thirty six कितना हो गया? वन हो गया। तो ये हम अगेन यहाँ पे थर्टी सेवन को क्या लिख देंगे ना, four into nine plus one, quotient यहाँ divisor into quotient plus remainder, ये तो हमने पढ़ा हुआ यही होता है। तो आयोटा की पावर में हम इसको कैसे लिख सकते हैं? फोर अंदर कर दिया, नाइन बाहर कर दिया, और ये आपका यहाँ पे पावर में क्या हो गया, यहाँ पे प्लस वन हो गया, divisor into quotient plus remainder की फॉर्म में लिख दिया। तो अब यहाँ पे ये आपका वन हो गया। तो इसको हम यहाँ पे कैसे लिख सकते हैं? अलग अलग हम इसको पावर को सेपरेट कर सकते हैं। ए पावर टू प्लस फाइव है तो हम इसको क्या कर सकते हैं? A power two into a power five, इस तरह से लिख सकते हैं। तो बस ये समझने की बात है, ये ये पूरा वन हो जाएगा और इस वन का मतलब यहाँ से एक आयोटा बच जाएगा। आयोटा की पावर फोर इंटू नाइन और इंटू आयोटा की पावर वन, यानी कि ये हमने अलग कर दिया। तो ये तो पूरा आपका क्या हो गया, आयोटा की पावर क्या होता है, फोर वन होता है, तो वन की पावर नाइन आपका वन ही हो जाएगा और यहाँ से सिर्फ एक आयोटा बचेगा। तो जब जीरो होगा, जब यहाँ पे आपका रिमाइंडर जीरो आ रहा होगा किसी भी नंबर का फोर से डिवाइड करो, चाहे आपको यहाँ पे सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी सेवन भी दे दिया, आप इजीली फाइंड कर लोगे। आप यहाँ पे क्या करोगे, उस नंबर को फोर से डिवाइड करोगे, फोर से डिवाइड करने पर हमेशा चार ही रिमाइंडर आएंगे। किसी भी नंबर को आप फोर से डिवाइड करो या तो जीरो आएगा, क्योंकि आपने पढ़ा है ना, ये अपना यूक्लिड डिवीजन लेमा आपने पढ़ा था क्लास टेंथ के अंदर, उसमें हमने देखा था कि रिमाइंडर कितना था, रिमाइंडर हमेशा डिवाइजर से छोटा होता है। तो यहाँ फोर है तो रिमाइंडर या तो जीरो आएगा या वन आएगा या टू आएगा या थ्री आएगा, ये सिर्फ चार आपके रिमाइंडर आएंगे। अगर वो जीरो आता है, अगर यहाँ रिमाइंडर आपका जीरो आता है तो that means वो आंसर वहां पे वन आएगा। अगर आपका रिमाइंडर वन आता है तो that means वहां पे आयोटा आएगा। अगर रिमाइंडर आपका टू आता है तो वहां पे माइनस वन आंसर आएगा। रिमाइंडर थ्री आता है तो आंसर माइनस आयोटा आएगा। यही चार आंसर वहां पे आएंगे। यहाँ रिमाइंडर जीरो था तो आंसर आपका वन आएगा, क्योंकि ये पूरा का पूरा हम यहाँ सॉल्व कर पा रहे हैं। यहाँ आपका रिमाइंडर वन आ रहा है तो वन का मतलब एक आयोटा बच रहा है, ये सारा तो वन हो गया, ये सारा वन यहाँ पे हो गया, सिर्फ एक आयोटा बच गया।
अब एक और एग्जांपल देखो जहां पर हमारा रिमाइंडर क्या है, टू है, तो मैं यहाँ आयोटा की पावर ट्वेंटी टू लेती हूँ। तो आप डिवाइड करो ट्वेंटी टू को, ट्वेंटी टू को हमने फोर से डिवाइड किया तो फोर फाइव जार ट्वेंटी हो गया, रिमाइंडर टू बच गया। तो ये हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, आयोटा की power four into five plus remainder आपका टू हो गया, यानी आयोटा की power four into five into iota square हो गया। तो आयोटा स्क्वायर तो आपको पता है ना क्या होता है, माइनस वन होता है, ये तो मेरा वैसे ही वन हो गया। आयोटा की पावर फोर क्या होता है, वन होता है, वन के ऊपर मैं चाहे कितनी भी पावर लगा लू सॉल्व करने पे तो वही आएगा। तो यहां से मेरा ये वन हो गया और ये आयोटा स्क्वायर हो गया। तो आयोटा स्क्वायर देखते ही आप यहाँ पे क्या कर दोगे, minus one, minus one into one minus one हो गया। तो सिर्फ ये चार आपको चीज यहाँ पे याद रखनी है। जीरो है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिमाइंडर जीरो तो आंसर आएगा वन, रिमाइंडर वन तो आंसर आएगा आयोटा, रिमाइंडर टू है तो आंसर आएगा माइनस वन, रिमाइंडर थ्री है तो आंसर आएगा आपका माइनस आयोटा। अब एक और एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, जैसे मैं यहाँ पे डी कोई बड़ा सा नंबर में लेके दिखाती हूँ आपको, ये रहा आयोटा की पावर 236 को आप सॉल्व करके दिखाओ क्या आएगा। तो क्या करना हमें, तो सिंपल 236 में फोर से डिवाइड कर देना है। तो फोर से डिवाइड करो तो ये फाइव टाइम गया आपका ट्वेंटी, फिर थ्री सिक्स बचा, तो ये फोर गया आपका यहाँ पे नाइन टाइम, तो ये हो गया नाइन टाइम, ये थर्टी सिक्स हो गया, रिमाइंडर जीरो। रिमाइंडर जीरो होते हैं आपको सोच लेना है कि आंसर क्या आएगा मेरा यहाँ पे वन आएगा, क्योंकि इसको हम क्या लिखते हैं, आयोटा की power four into fifty nine, remainder zero है, रिमाइंडर जीरो है, तो ये आंसर आपका पूरा क्या बन जाएगा, वन बन जाएगा। ठीक है, तो ये अब इसके जनरल फॉर्म को अगर हम देखना चाहें तो ऐसे आप बहुत सारे नंबर को सॉल्व कर सकते हो, रैंडम कोई भी नंबर बोलो आप उसका आराम से यहाँ पे सॉल्व करके दिखा सकते हो। तो देखो जनरल फॉर्म यहाँ पे क्या हो जाती है, अगर ए की पावर यानी सॉरी आयोटा की पावर अगर आपकी यहाँ पे फोर के आ रही है, फोर के मल्टीपल में अगर आयोटा की पावर है तो आपका आंसर यहाँ पे ओनली क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, यानी कि रिमाइंडर यहाँ पे जीरो है, रिमाइंडर यहाँ पे कितना है, जीरो है, तो आपका आंसर यहाँ पे वन हो जाएगा। रिमाइंडर जीरो है या आयोटा की पावर फोर के, दोनों चीज यहाँ पे लिखते हैं, आयोटा की पावर फोर के हो तब आपका आंसर वन। फिर सेकंड आपका यहाँ पे क्या है, आयोटा की पावर फोर के प्लस वन, अगर रिमाइंडर आपका वन आ रहा है, वन रिमाइंडर आ रहा है, यानी कि आपका सिर्फ आयोटा ही बचेगा। फिर सी आपका यहाँ पे आयोटा की पावर फोर के प्लस टू है, अगर यहाँ पे आयोटा स्क्वायर, क्योंकि ये सारा तो मिलके आपके वन हो गया, तो ये बाकी को नहीं देखना, जो रिमाइंडर बचा उसको देखना है। रिमाइंडर जीरो तो आयोटा वन आंसर आएगा, रिमाइंडर वन तो आयोटा आएगा, रिमाइंडर टू तो माइनस वन आंसर आएगा। और अगर डी आप यहाँ पे देखो आयोटा की power four k plus three, remainder अगर आपका यहाँ पे थ्री आ रहा है तो आंसर आपका माइनस आयोटा है। ये चार चीज आपको यहाँ पे इसके अंदर याद रखनी है और इससे हम आयोटा की चाहे मैक्सिमम कितनी भी पावर है उसको हम इजीली सॉल्व कर लेंगे। इसी तरीके से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर फाइंड करेंगे, रिमाइंडर फाइंड करके इन चारों को हम देख लेंगे और देख के हम इसे आइडिया लगा देंगे कि जीरो है तो ये आएगा, वन है तो ये आएगा, टू है तो ये आएगा, थ्री है तो ये आएगा। ठीक है, Now complex number को सॉल्व करने के लिए भी हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट आइडेंटिटीज है। जैसे रियल नंबर को सॉल्व करने के लिए हमारे पास बहुत सारी एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज थी, हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा था। हमारे पास आइडेंटिटी थी ए प्लस बी का होल स्क्वायर थी, ए माइनस बी का होल स्क्वायर थी, देन ए प्लस बी का होल क्यूब था, ए माइनस बी का होल क्यूब था, A square minus B square था। तो ऐसे ही हमारे पास इसमें यहाँ पे Complex नंबर को सॉल्व करने के लिए भी डिफरेंट डिफरेंट आइडेंटिटीज है। तो जब हम रियल नंबर को सॉल्व करते थे तो हम a प्लस बी का होल स्क्वायर या x प्लस वाई का होल स्क्वायर लिखते थे, लेकिन Complex नंबर को हम z से डिनोट करते हैं तो हम यहाँ पे a b और एक्स वाई ना लेकर के इसकी जगह क्या लेंगे, z1 प्लस z2 का होल स्क्वायर लेंगे। बाकी आइडेंटिटी में कोई चेंज नहीं, आइडेंटिटी आपकी वही रहेगी, बस एक बार इनको देख लो। तो ये z1 प्लस z2 का स्क्वायर क्या होगा, तो जो हमारे पास पहले फॉर्मूला था a square plus b square plus two a b, same वही फॉर्मूला आपका रहेगा। फिर दूसरा आपका यहाँ पे क्या था, a माइनस बी का होल स्क्वायर, तो z1 माइनस z2 का स्क्वायर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर यानी z1 स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी z2 स्क्वायर और minus two z one z two हो जाएगा। कोई आइडेंटिटी में चेंज नहीं है, बस दिखाने के लिए कि यहाँ पर भी इसी तरीके से आइडेंटिटी लग जाती है। फिर थर्ड आइडेंटिटी आपकी यहाँ पे a प्लस बी का होल क्यूब यानी z1 प्लस z2 का होल क्यूब, तो इसकी आइडेंटिटी पता है आपको क्या होती है, ए क्यूब, तो सबसे पहले ए क्यूब हो गया, देन बी क्यूब, तो ये z2 का क्यूब हो गया। फिर आपका यहाँ पे क्या होता है, टू नहीं sorry three A B square होता है, तो three Z one Z square हो जाएगा, और फिर यहाँ पे three Z one square Z two हो जाएगा। इस तरह से पहले इसका ये इसका ये ऐसे ही रहेगा, स्क्वायर इसका स्क्वायर होगा, फिर ये इसका स्क्वायर हो जाएगा, ये ऐसे ही रहेगा और आगे आपके थ्री आएंगे। तो हमेशा याद रखो पावर टू है तो थ्री, थ्री टर्म आएगी, पावर थ्री है तो आपकी यहाँ पे फोर टर्म आएगी। फिर डी आपका नेक्स्ट वाला फॉर्मूला क्या था, इसी में minus Z one minus Z two का, Z one minus Z two का क्यूब। तो जहां पर भी आप जेड टू आएगा ना, बस वहां माइनस लग जाएगा, बाकी सारा आपका यहाँ पे पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि ये नेगेटिव है और नेगेटिव की पावर ऑड क्या होती है आपका, नेगेटिव टर्म ही आती है। तो देखो जेड वन क्यूब तो जेड वन क्यूब ही रहेगा, पॉजिटिव है, माइनस यहाँ पे जेड टू है तो ये नेगेटिव हो जाएगा, जेड टू का क्यूब हो जाएगा, जेड टू का क्यूब हो जाएगा। फिर यहाँ पे जेड टू का स्क्वायर हो रहा है, स्क्वायर हो रहा है तो ये आपका यहाँ पे पॉजिटिव रहेगा, स्क्वायर तो पॉजिटिव बना देता है, और ये जेड टू, और यहाँ पे ओनली जेड टू है तो यहाँ पे नेगेटिव आ जाएगा, three Z one square Z two हो गया, ठीक है। तो जहां पर भी जेड टू की पावर ऑड है वो नेगेटिव हो जाएंगे, जेड, जेड की पावर, जेड टू की पावर जहां पे इवन है वो पॉजिटिव रहेगा। और एक और हमारी लास्ट आइडेंटिटी है डी ई, तो ये आपकी यहाँ पे है Z one square minus Z two का स्क्वायर, कोई चेंज नहीं, सारी आइडेंटिटी वही है, बस आपने वेरिएबल को चेंज कर लिया। तो ये हो जाएगी Z one plus Z two और ये हो जाएगी Z one minus Z two. ये पांच आइडेंटिटी सेम आइडेंटिटी है, बस एक बार आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी कि भाई यहाँ पर भी आइडेंटिटीज होती है जिनको हम यूज करेंगे, तो वही आइडेंटिटी है, वेरिएबल को चेंज करके यही लिख दिया।
तो इन्हें डिफरेंट आइडेंटिटीज को सॉल्व करके लेकर के, इन डिफरेंट आइडेंटिटीज को यूज करके हम Complex नंबर को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये पांच आइडेंटिटी, वहां तो हमारी दस बारह आइडेंटिटीज थी, ग्यारह आइडेंटिटीज थी क्लास नाइन में अगर मैंने दिखाई थी आपको, तो यहाँ पे तो हमारी आइडेंटिटीज बहुत कम है, ओनली पांच ही है। तो नेक्स्ट टॉपिक है आपका the modulus and conjugate of a complex number. तो कोई भी Complex नंबर है उसका मॉड्यूलस और कॉन्जुगेट कैसे लिखते हैं। तो हमने लेट किया कि हमारे पास a plus iota b कोई Complex नंबर है। तो फर्स्ट हम देखते हैं कि इसका मॉड्यूलस कैसे फाइंड करेंगे। तो मॉड्यूलस को हम कैसे लिखते हैं, मोड ऑफ z। तो मोड ऑफ z, मोड का मतलब आप समझते हो, जो भी आपका यहाँ पे नंबर रियल नंबर के फॉर्म में अगर हम बात करते हैं तो मॉड्यूलस यहाँ पे क्या करता है, जब भी कोई पॉजिटिव नंबर इसके अंदर जाता है तो उसको एज इट इज बाहर निकाल लेता है। ये मशीन ऐसी है, ये मॉड्यूलस की मशीन इस तरह से काम करती है, इसका बिहेवियर ऐसा होता है कि कोई भी पॉजिटिव नंबर, पॉजिटिव इंटीजर या पॉजिटिव नंबर इसमें अगर जा रहे हैं तो ये उसको एज इट इज बाहर कर देगा। लेकिन जैसे ही कोई नेगेटिव इंटीजर इसके अंदर जाता है, कोई नेगेटिव नंबर इसके अंदर जाता है तो ये एक्टिव हो जाता है और उसको एक साइन और दे देगा। वो उसको क्या करेगा, माइनस वन इसके अंदर गया तो उसको इसको प्लस बनाना है तो ये क्या करता है, उसको वहां पे एक साइन और देके पॉजिटिव बना देता है। मतलब इसका ये काम है कि इसके अंदर कोई भी नंबर जाओ उसको बस बाहर निकालने में पॉजिटिव बना के भेजना है। तो यहाँ पर जो हमारा इस Complex नंबर का मॉड्यूलस यहाँ पे क्या होता है, तो द मॉड्यूलस, इसको हम मॉड्यूलस ऑफ z कहते हैं। तो द मॉड्यूलस पढ़ेंगे कैसे, Complex नंबर आपका z है तो इसको कहेंगे द मॉड्यूलस ऑफ z। तो मॉड्यूलस ऑफ z यहाँ पे क्या होता है, जो आपका ये जो Complex नंबर है इसमें रियल पार्ट का और ये इमेजिनरी पार्ट का होल स्क्वायर कर देना, यानी कि a square plus b square. हम ऐसे इसको फाइंड करते हैं। किसी भी Complex नंबर का मॉड्यूलस कैसे फाइंड करना होता है, under root of a square plus b square. तो ए स्क्वायर क्या होता है, उस Complex नंबर का रियल पार्ट, और बी क्या होता है उसको, उस Complex नंबर का इमेजिनरी पार्ट। इन दोनों को स्क्वायर करना। तो ये फॉर्मूला आप याद करो, ये आपको आगे एक्सरसाइज में भी 5.2 एक्सरसाइज है वहां पर भी हम इसको यूज करेंगे। फिर दूसरा पार्ट हमारा यहाँ पे ये है कि कॉन्जुगेट ऑफ जेड क्या होता है। तो कॉन्जुगेट यहाँ पे होता है, तो कॉन्जुगेट ऑफ जेड को हम जेड बार से डिनोट करते हैं। तो जेड बार यहाँ पे क्या करता है, अब ये क्या काम करेगा, जैसे ही हमारे पास Complex नंबर आया उसने कहा कि भाई मॉड्यूलस फाइंड कर दो, मॉड्यूलस फाइंड करने के लिए करेगा भाई रूट के अंदर इसके दोनों जो रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट है उनका स्क्वायर करके ऐड कर दो। और इसको कहेंगे नहीं आप Complex नंबर का कॉन्जुगेट फाइंड कर दो, ये क्या कहेगा, कॉन्जुगेट यहाँ पे आएगा, इसके इमेजिनरी पार्ट को देखेगा, इसका बिहेवियर क्या है कॉन्जुगेट का, ये आएगा इसके इमेजिनरी पार्ट को देखेगा और उसका साइन चेंज कर देगा। जैसे ये ए प्लस आयोटा बी है तो ये आयोटा वाले का साइन चेंज करेगा, रियल पार्ट वाले का नहीं करेगा। किसका साइन चेंज करेगा, ये इमेजिनरी पार्ट वाले का। जो भी यहाँ पे साइन होगा, प्लस होगा तो माइनस कर देगा, माइनस होगा तो प्लस कर देगा। तो ध्यान से सुनो, कॉन्जुगेट में क्या करना होता है, कॉन्जुगेट सिर्फ इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज करता है, रियल पार्ट को तो वो देखता भी नहीं है। सिर्फ वो किसको देखेगा, इमेजिनरी पार्ट को देखेगा और उसका साइन यहाँ पे चेंज कर देगा।
तो देखो एक एग्जांपल लिया, इसे समझते इसका मॉड्यूलस फाइंड करना है तो, तो फर्स्ट हम मॉड्यूलस फाइंड करते हैं। मॉड्यूलस ऑफ जेड कितना हो जाएगा, मॉड्यूलस ऑफ जेड हमें पता है under root of A square plus B square होता है। तो यहाँ पे ए कौन है, थ्री है, और बी कौन है, यहाँ पे टू है। तो ये क्या हो जाएगा, A square plus B square यानी कि three square plus two square, यानी कि थ्री स्क्वायर हो गया आपका नाइन, टू स्क्वायर हो गया फोर, तो नाइन प्लस फोर हो गया आपका थर्टीन। और यही आपको कहे कि कॉन्जुगेट ऑफ जेड फाइंड करो तो ये होता है जेड बार, तो जेड बार यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री प्लस टू आयोटा जो है आपका यहाँ पे उसके ऊपर क्या लग जाएगा, बार। तो यानी कि बार लगने का मतलब क्या है, ये सिर्फ यहाँ पे क्या करेगा, आयोटा वाले पार्ट का साइन यहाँ पे चेंज कर देगा। तो यहाँ आयोटा हम पहले लिखते हैं हमेशा, तो यहाँ पे आगे पीछे का फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बुक में आपके सारे पहले लिखे हुए हैं। तो थ्री माइनस आयोटा टू हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है ये, तो वन मार्क के अंदर पूछे जाते हैं। तो इनकी भी कुछ प्रॉपर्टीज है। तो ये कॉन्जुगेट की प्रॉपर्टी, मॉड्यूलस की प्रॉपर्टी, कॉन्जुगेट में चार प्रॉपर्टी। तो ये हम जो प्रूफ that वाले क्वेश्चन है ना, वहां पर हम इनको यूज करते हैं। आप चाहो तो इनको प्रूव करके कोई वैल्यू रख के प्रूव करके भी देख सकते हो। तो Z1 plus Z2 के बार को हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं, Z1 bar plus Z2 bar कर सकते हैं। Z1 minus में भी ऐसे ही ऊपर बार है तो इसको सेपरेट कर सकते हैं, मल्टीप्ली मल्टीप्लीकेशन में भी ऐसे ही कर सकते हैं और डिवाइड में भी ऐसे ही कर सकते हैं। ठीक है, तो कॉन्जुगेट में ये चारों प्रॉपर्टी पे, चारों जो ऑपरेशन होते हैं मैथ्स के, उन चारों पे हम कर सकते हैं। लेकिन मॉड्यूलस में हम प्लस माइनस में नहीं कर सकते, ओनली मल्टीप्लीकेशन डिवीजन में कर सकते हैं। Z1 into Z two है तो Z1 bar into Z two bar, दोनों के साथ, सॉरी बार नहीं, modulus of Z, Z one Z two का जो मॉड्यूलस है तो दोनों का सेपरेट मॉड्यूलस हम लिख सकते हैं, Z one modulus Z two modulus. फिर Z one upon Z two का मॉड्यूलस है तो मॉड्यूलस ऑफ जेड वन और मॉड्यूलस ऑफ जेड टू हो जाएगा, जहां पे जेड टू जीरो नहीं होना चाहिए, मॉड्यूलस ऑफ जेड टू जीरो नहीं होना चाहिए, डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, वरना ये अनडिफाइंड हो जाता है। तो ये क्या चीज हो गई, ये हमारी जब प्रूफ that वाले क्वेश्चन होंगे जो हम आर डी शर्मा में से करेंगे या मिसलेनियस में अगर कुछ क्वेश्चन होंगे तो वो करेंगे, तो वहां पे हम इन प्रॉपर्टीज को यूज करते हैं। तो एक और मुझे आपको एग्जाम्पल बताना था जो कि मैंने आपको लास्ट में कहा था कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आप मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कैसे फाइंड करते हो। अभी जो हमने पहले देखा था तो मैंने आपको यहाँ बताया था कि मैं आपको उसको लास्ट में समझाऊंगी फिर से, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका आएगा, कोई भी आपको Complex नंबर दिया होगा और आपको कहेंगे कि आप उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड करके बताओ। तो एक मैं आपको सिंपल तरीका बताऊंगी और एक मैं आपको यहाँ पे फॉर्मूला बताऊंगी, दोनों से आप इसको यहाँ पे सॉल्व कर सकते हो इजीली। तो एक तो आपका लेंदी मेथड है जो सिंपल हमारा पुराना मेथड है वैसा रैशनलाइज करने वाला, और दूसरा आपका फॉर्मूला है उससे आप डायरेक्ट कर सकते हो। तो देखो एक एग्जाम्पल से समझते हैं। तो find the multiplicative inverse of Z, हमें इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड करना है। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, इनवर्स यानी उल्टा, तो मल्टीप्लिकेशन का उल्टा क्या होता है, डिवाइड होता है। तो z का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स यहाँ पे क्या होगा, वन बाय जेड हो जाएगा। तो हमें ये फाइंड करना है, हमें क्या फाइंड करना है यहाँ पे, तो z का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, वन बाय जेड होता है, हमें ये फाइंड करना है। तो वन बाय जेड यहाँ पे क्या होगा, तो देखो हमें यहाँ पे पता है कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को हम किससे डिनोट करते हैं, जेड इनवर्स से डिनोट करते हैं। तो क्या लिखेंगे, we know that We know ये तो हम कर रहे हैं रैशनलाइज वाला मेथड। तो z इनवर्स होता है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को हम इससे डिनोट करते हैं, और z इनवर्स का मतलब क्या होता है, वन बाय z हो गया। तो वन बाय z यानी कि वन अपॉन और z की वैल्यू आप यहाँ पे रख दो टू माइनस थ्री आयोटा हो गई। तो आप कहोगे मैम हो गया, ये तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हमने बता दिया इसका, तो ये ऐसे नहीं होता, ये हमने अभी लिखा है। लेकिन हम, मैंने आपको क्या कहा था, जैसे रूट वाले नंबर को हम डिनोमिनेटर में आंसर की फॉर्म में नहीं बताते हैं, तो सेम यहाँ पर भी हम कभी भी Complex नंबर को डिनोमिनेटर में नहीं छोड़ते हैं। जैसे वन बाय रूट टू होता है तो हम रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करके इसको सॉल्व करते थे ना, तो सेम यहाँ पर भी ऐसा ही होता है, हम इसको छोड़ेंगे नहीं ऐसे ही। ये मैंने आपको बताया था ना, देखो कि रूट में टू आता है तो हम इसको ऐसे ही नहीं छोड़ते, ये हमारा फाइनल आंसर नहीं होता है, हम इसको रैशनलाइज करके आंसर लेकर के आते हैं। अगर यही हमारा रूट टू माइनस वन होता है तो हम इसके साइन को चेंज करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करके इसको सॉल्व करके डिनोमिनेटर में से रूट को हटाते हैं। तो सेम यहाँ पर भी ऐसे ही होगा। तो अभी हमारा आंसर नहीं आया है तो हम इसको यहाँ पे क्या करेंगे, फिर से सॉल्व करेंगे। तो now one by z equal to one upon two minus three iota आ रहा है। तो जब भी आपको मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड करने को कहे तो ये फर्स्ट मेथड है जिसमें हम वन बाय जेड लिखेंगे और फिर इसको हम रैशनलाइज करेंगे क्योंकि हम आंसर ऐसे नहीं छोड़ते हैं। तो यहाँ पे माइनस है तो ऊपर नीचे हम टू प्लस थ्री आयोटा से मल्टीप्लाई करेंगे। टू माइनस है ना तो टू प्लस थ्री आयोटा, यही रैशनलाइज होता है। सेम नंबर लेना लेकिन साइन चेंज करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है। क्यों करते हैं, क्योंकि a माइनस बी हमारे पास है तो हम a प्लस बी बनाते हैं, क्योंकि a square minus b square करने से आयोटा स्क्वायर, यहाँ से आयोटा की टर्म हट जाएगी, आयोटा स्क्वायर आ जाएगा जो कि माइनस वन होता है, नंबर की फॉर्म में आंसर आ जाएगा। तो ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन इंटू दिस, तो ये आपका न्यूमरेटर तो वन प्लस थ्री आयोटा ही रहा और डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, तो ये फॉर्मूला यहाँ पे लग जाएगा ए प्लस बी, देन आपका यहाँ पे हुआ ए माइनस बी, तो ये होता है आपका a square minus b square होता है, यही होता है ना। तो यहाँ ए स्क्वायर यानी टू का स्क्वायर हो गया फोर, माइनस बी स्क्वायर यानी कि थ्री आयोटा का स्क्वायर हो गया। तो ये वापस आपका numerator same two plus three iota, four आपका as it is, minus three का स्क्वायर कितना होता है नाइन, आयोटा स्क्वायर आपका आयोटा स्क्वायर ही हो जाएगा। तो आयोटा स्क्वायर हमें पता है क्या होता है, आयोटा स्क्वायर की तो हमें पता है वैल्यू होती है माइनस वन। तो यहाँ से आयोटा हटाने के लिए तो हमने ये सारा तामझाम किया है। तो ये आपका यहाँ पे हो गया टू प्लस थ्री आयोटा और ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा four minus nine iota square कितना हो गया माइनस वन हो गया। तो ये आपका यहाँ पे हो गया two plus three iota, minus minus क्या होता है प्लस, तो फोर प्लस हो गया आपका नाइन। तो ये आपका यहाँ पे आ गया टू प्लस थ्री आयोटा और नाइन प्लस फोर हो गया आपका यहाँ पे थर्टीन हो गया, ठीक है। तो ये इसका इस तरह से हम मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को फाइंड करते हैं। अब एक और चीज यहाँ पे बताओ, देखो मैं अभी ये जस्ट आपको ये कॉन्जुगेट और ये अपने मॉड्यूलस पढ़ा है ना, तो ये इसी से भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखो टू माइनस थ्री आयोटा है तो टू माइनस थ्री आयोटा का अगर आप कॉन्जुगेट फाइंड करोगे तो वो आपका यहाँ पे क्या होता है, आपको पता है ना कॉन्जुगेट में क्या करते हैं कि प्लस आयोटा का साइन चेंज होता है, प्लस है तो माइनस हो जाता है, माइनस है तो प्लस हो जाता है। तो यहाँ देखो न्यूमरेटर क्या आया हमारा, z two minus three iota था, और जब हमने इसको सॉल्व किया तो न्यूमरेटर में क्या हो गया, इसका साइन हो गया चेंज। तो इसका मतलब ये हम यहाँ पे क्या सकते हैं कि जो हमारा Complex नंबर था इसका न्यूमरेटर उसका क्या है, कॉन्जुगेट है। क्या है, कॉन्जुगेट है। आपको यहाँ पे साइड में यहाँ सॉल्व करके दिखाती हूँ, देखो आ, यहाँ पे कोई और पेपर लेके देखो, मैं आपको किस इससे रिलेट करूँ ताकि एक फॉर्मूला बने। यहाँ पे अगर मेरा z equal to two minus three iota है तो इसका कॉन्जुगेट यानी z बार कितना होगा, z बार यानी कि टू माइनस थ्री आयोटा पे क्या लग जाएगा, बार लग जाएगा। तो इस बार का मतलब यहाँ पे क्या होता है, जो भी आयोटा के साथ में है अगर साइन उसका चेंज कर दो तो यहाँ माइनस आ तो ये टू प्लस थ्री आयोटा हो जाएगा। और अगर मुझे इसी z का मॉड्यूलस फाइंड करना है तो मॉड्यूलस ऑफ z आपके यहाँ पे क्या होता है, under root of a square plus क्या होता है, बी स्क्वायर होता है। तो a यहाँ पे कौन है आपका, a यहाँ पे टू है और b यहाँ पे कौन है, b यहाँ पे माइनस थ्री है। तो सॉल्व करो, a यानी कि a स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर हो गया प्लस बी स्क्वायर यानी कि माइनस थ्री का स्क्वायर हो गया। तो टू का स्क्वायर हो गया फोर, माइनस थ्री का स्क्वायर हो गया नाइन, नाइन प्लस फोर आपका यहाँ पे कितना आ गया, रूट थर्टीन आ गया। तो देखो नंबर सेम आ रही है, ये टू प्लस थ्री आयोटा आ रहा है यानी ये मॉड्यूलस जेड आ रहा है, ये अंडर रूट मेरा अंडर रूट थर्टीन आ रहा है तो मैं इसको मॉड्यूलस ऑफ जेड का स्क्वायर कर देती हूँ। तो मॉड्यूलस ऑफ जेड का स्क्वायर यहाँ पे क्या हो जाएगा, अंडर रूट थर्टीन का स्क्वायर यानी कि मेरा थर्टीन आ रहा है। तो ये सेम यहाँ पे देखो, ये मेरा कॉन्जुगेट ऑफ जेड है और ये मॉड्यूलस जेड का क्या है, होल स्क्वायर है। तो यहाँ पे मैं और इसको क्या लिख सकती हूँ, मैं इसको लिख सकती हूँ कि ये मेरा यहाँ पे क्या है, ये मेरा मॉड्यूल यहाँ पे कॉन्जुगेट ऑफ जेड है और ये मेरा मॉड्यूलस ऑफ जेड का स्क्वायर है। तो मैं यहाँ पे बिना इस तरह से रैशनलाइज किए भी इसको सॉल्व कर सकती हूँ। कैसे सॉल्व कर सकती हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पे एक फॉर्मूला बना दिया कि जो इसके अकॉर्डिंग अगर हम देख रहे हैं तो मेरा जो z इनवर्स है वो किसके इक्वल आ रहा है, conjugate of z upon modulus of z के स्क्वायर के इक्वल आ रहा है। तो जब भी आपको कहे कि आप यहाँ पे किसी मल्टी किसी भी Complex नंबर का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड करके बताओ, तो बिना इसको सॉल्व किए हुए आपको जो भी Complex नंबर दिया हुआ है आप फटाफट से उसका कॉन्जुगेट फाइंड कर लो, उसका मॉड्यूलस ऑफ जेड फाइंड कर लो, उसका होल स्क्वायर कर लो, अब इसका आंसर लिख दो। तो मैं इसको अगर यहाँ पे लिखती हूँ जेड इनवर्स मुझे जब फाइंड करने के लिए कहा तो मैंने लिखा ये होता है conjugate of z upon mod z का स्क्वायर होता है। तो कॉन्जुगेट ऑफ जेड मेरा यहाँ से कितना आ रहा था, तो ये मेरा आ रहा है टू प्लस थ्री आयोटा आ रहा है या आयोटा थ्री आ रहा है, या और मोड जेड स्क्वायर कितना आ रहा है, थर्टीन आ रहा है। तो देखो दोनों मेथड से आंसर तो सेम ही आ रहा है ना, यहाँ पर भी मेरा यही आंसर आ रहा है, अगर मैं फर्स्ट मेथड से करूं और मैं यहाँ से करूं तो ये भी मेरा सेम आंसर आ रहा है। तो अगर आपको जेड इनवर्स का फॉर्मूला याद रखना है तो ये हमारा यहाँ पे फॉर्मूला है, ये हमारा यहाँ पे क्या है, फॉर्मूला है, ये पूरा का पूरा हमारा यहाँ पे फॉर्मूला बन गया। और नहीं मुझे फॉर्मूला नहीं याद रखना है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे इससे सॉल्व कर सकते हो रैशनलाइज करके। तो ये दो चीज मुझे यहाँ दिखानी थी कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हम इस आइडेंटिटी से भी सॉल्व कर सकते हैं और सीधा हम इसको रैशनलाइज करके भी सॉल्व कर सकते हैं। क्योंकि अभी क्वेश्चन आएंगे तो दोनों मेथड से कराऊंगी, जो मेथड आपको इजी लगेगा आप उससे उसको सॉल्व कर लेना। ये भी मेथड से सॉल्व करेंगे, ये भी मेथड से सॉल्व करेंगे।
तो मुझे लगता है फॉर्मूला वाला ज्यादा इजी है, क्योंकि फॉर्मूले में सीधा, क्योंकि कॉन्जुगेट और उस, आपको मॉड्यूलस भी पता चल जाएगा कैसे फाइंड करते हैं, और सीधा का सीधा हम इससे जेड इनवर्स भी फाइंड कर सकते हैं। तो ये हमारा हो गया यहाँ पे Introduction कंप्लीट। ये इस चैप्टर का पूरा Introduction है। अब क्वेश्चन तो बहुत कम है चैप्टर के अंदर, लेकिन अगर आप कंपटीशन एग्जाम के लिए या आप आर डी शर्मा में से क्वेश्चंस करोगे तो ये सारे बेसिक आपको यहाँ पे पता होने चाहिए। बहुत सारे प्रूफ दैट क्वेश्चंस आएंगे जहां पे इन प्रॉपर्टीज को हम यूज करेंगे, चाहे मल्टीप्लिकेटिव, अ, की मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टी हो, एडिशन की प्रॉपर्टी, उन सबको हम वहां पे यूज करेंगे। जबकि अभी जो आपकी फर्स्ट Exercise में उसमें इतना कुछ यूज नहीं आएगा जितना हमने अभी यहाँ पे Introduction में किया है, लेकिन ये सारा आपका कहीं ना कहीं आगे काम आएगा। तो इस Introduction पार्ट को आपको अच्छे से अपने नोट्स बनाने, वहां पे लिख लेना है और इसको पढ़ते भी जाना है। अगर आपके बेसिक सारे क्लियर है तो कहीं से भी क्वेश्चन आए आप उसको इजीली कर पाओगे। ठीक है, तो ये हमारे दोनों फॉर्मूला भी हो गए, सब कुछ हो गया, तो ये Introduction पार्ट हो गया। अब आगे हम सॉल्व करेंगे Exercise 5.1। ओके, थैंक यू। इसको आप अच्छे से याद कर लेना, अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से आप इसको समझ लेना।